Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं सौरभ, आप लोग देख रहे हैं SSC CHSL का यूट्यूब कोर्स। आज हमारा जो टॉपिक रहने वाला है ये है mixture and alligation part 1, यानी कि मिश्रानुपात और मिश्रण। लेकिन इस वीडियो के अंदर खास हमारा जो ध्यान रहेगा वो alligation के ऊपर रहेगा। पार्ट 2 जो आएगा उसमें मैं मिक्सचर्स यानी कि मिश्रण के ऊपर भी सवाल लूंगा, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करने के पहले अगर आप यहाँ पर इस यूट्यूब चैनल में पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, क्योंकि सारा जो कंटेंट है विथ ग्रेट क्वालिटी आपको दिया जा रहा है और साथ ही साथ इसके लिए आपको कोई शुल्क नहीं लिया गया, फ्री ऑफ कॉस्ट ये सारी चीजें आपको प्रोवाइड कराई जा रही है, ठीक है। प्रैक्टिस शीट का आंसर की आपको वेडनेसडे है तो आज मिल जाएगा। दूसरी बात, जब हम यहां पर आज डिस्कस करने वाले alligation के ऊपर, तो alligation देखिए ये है क्या, एवरेज को सॉल्व करने का एक तरीका है, वो भी इस तरीके का एवरेज जिसमें weighted average लग रहा हो। तो weighted average के बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में कवर नहीं कराया था, तो मैं वो मैं यहां पर कवर कराऊंगा। तो मोटे तौर पे एक्चुअली अगर देखा जाए तो alligation यानी मिश्रानुपात के सवाल आसान तो होते हैं, लेकिन कंफ्यूजन ये होता है कि इस सवाल को लगाएं तो कहां पे लगाएं, ठीक है। तो वो कंफ्यूजन भी मैं यहां पे दूर कर दूंगा आप लोग का। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो लेसन को। alligation, alligation से हम स्टार्ट करेंगे। यहां पर सबसे पहले देखिए alligation जो है वो कुछ इस तरीके से लगाया जाता है। अगर क्वांटिटी Q1 जो है इसका एवरेज है A1 और क्वांटिटी Q2 जो है इसका एवरेज है A2, और ओवरऑल एवरेज जो है पूरे के पूरे इस ग्रुप का वो है A। तो हम यहां पर alligation जब लगाने जाते हैं तो alligation क्या होता है कि आप A1 average को यहां लिख लेते हैं, A2 average को यहां लिख लेते हैं और बीच में एक A average लग जाता है। इस तरीके से आपका alligation लगता है, ठीक है। जिसमें कि अगर हम देखें तो ये जो टोटल एवरेज है ये कभी भी जो बड़ा एवरेज होगा उससे बड़ा नहीं हो सकता और छोटा एवरेज से छोटा नहीं हो सकता। ये जो A आया बीच में ये हमेशा A1 और A2 के बीच में रहेगा। मान लेते हैं कि आपके यहां पर A2 जो है वो A1 से बड़ा था, ऐसा हम मान लेते हैं, एज्यूम करते हैं। अगर A2 A1 से बड़ा है तो इसका मतलब ये होगा कि जो A आया, ये जो एवरेज ओवरऑल आया वो कहीं ना कहीं A2 से A1 के बीच में होगा, ना ये A2 से बड़ा हो सकता है ना ये A1 से छोटा हो सकता है। ओवरऑल एवरेज को हमेशा इन दोनों के बीच में रहने पड़ेगा। मतलब कि सपोज करिए कि अगर ये 20 है और ये 10 है, ठीक है, ये एवरेज है इन दोनों क्वांटिटीज का, तो जो ओवरऑल एवरेज है वो 20 से ज्यादा नहीं जा सकता, वो 10 से कम नहीं जा सकता, हमेशा 10 से 20 के अंदर ही रहेगा टोटल एवरेज, ठीक है। तो अब यहां पे करना क्या होता है, जब alligation लगाने की बारी आती है तो हम क्या करते हैं, इन दोनों का डिफरेंस जो बड़ा है और जो ओवरऑल एवरेज है, इन दोनों का डिफरेंस निकाल के इस तरफ लिखते हैं ए टू माइनस ए, और क्योंकि आपका ए टू बड़ा है तो यहां पर ए टू लिखाएगा, और रेशियो में दूसरे तरफ क्या लिखते हैं तो ए वन और ए का जो डिफरेंस है वो दूसरे तरफ लिखते हैं, और यहां पर आप लिखेंगे ए माइनस ए वन, क्योंकि यहां पर क्या है आपका ए बड़ा है ए वन से। जैसे कि मैंने आपको बताया अगर ए वन ए टू से यानी ए टू ए वन से अगर बड़ा है तो ए जो है कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में लाया करेगा। तो जब डिफरेंस निकाल के लिखते हैं तो बड़े वैल्यू से इस बीच वाले वैल्यू को माइनस करके यहां लिखेंगे और छोटे वैल्यू को ए से माइनस करने के बाद यहां पर इस तरीके से लिखेंगे। ये जो रेशियो निकल के आया यही रेशियो आपको देता है किसका, तो क्वांटिटी 1 और क्वांटिटी 2 का रेशियो देता है।
यही होता है alligation का फॉर्मूला। ठीक, अब देखिए अभी तक आप अगर मेरे सारे वीडियोस देखें तो मैंने यहाँ पर जितनी भी चीजें आपको बताई है, शॉर्ट tricks वगैरह, उसके पीछे की मैं सारी कहानी भी आपको बताता हूँ। तो इसके पीछे की कहानी में बताऊंगा कि ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है। ठीक, तो देखिए जैसे कि मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया कि alligation क्या है, तो alligation है एवरेज को सॉल्व करने का एक तरीका। एवरेज को सॉल्व करने का एक तरीका है alligation. उसमें भी जो weighted average के प्रश्न बनते हैं उसके फॉर्मूले से रिलेटेड weighted average के प्रश्न, क्योंकि weighted average में यही होता है कि अलग-अलग क्वांटिटी का जब अलग-अलग एवरेज दिया है तो ओवरऑल एवरेज कैसे निकालना है, यही weighted average होता है। तो आइए समझते हैं weighted average क्या है। अगर अलग-अलग क्वांटिटीज का अलग-अलग एवरेज आपको दिया हुआ है, फॉर एग्जाम्पल यहां पर इस, इसको समझिए कि अलग-अलग मात्राओं का अलग-अलग औसत है। Q1 मात्रा का औसत A1 है, Q2 मात्रा का औसत A2 है, Q3 का A3 है, Q4 का A4 है और Qn का AN है। ये अलग-अलग मात्राओं का अलग-अलग एवरेज आपको दिया हुआ है। ठीक है, तो बात समझिए, यहां पर हमको क्या पता है कि एवरेज बराबर होता है, एवरेज ओवरऑल एवरेज जो होता है वो टोटल सम होता है। ठीक, टोटल सम यानी कि योगफल divided by number of quantity, यानी कि टोटल क्वांटिटी से डिवाइड करने पर एवरेज निकल के आता है। अब जब सम निकालने की बारी आई तो सम क्या होता है? सम होता है एवरेज मल्टीप्लाइड बाय नंबर, यही होता है सम। ठीक, एवरेज मल्टीप्लाइड बाय, इससे सम निकलता है। तो अगर हम इस फॉर्मूले को देखें गौर से कि एवरेज बराबर सम बाय नंबर है और सम क्या है तो एवरेज इंटू नंबर, ये हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं। तो अगर मैं आपसे पूछूं बताइए इन दोनों का एवरेज क्या है, इन दोनों का सम क्या है, तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिखोगे सर इसका सम तो क्यू वन ए वन होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर सम निकालना है तो जितनी क्वांटिटी गुणे जितने हैं लोग यहाँ पर एवरेज वो उसका, आ, सम हो जाएगा। इसका सम क्या है तो क्यू टू ए टू। तो इस तरीके से सभी सम को निकालेंगे तो क्यू एन ए एन इस तरीके से आएगा। और अगर क्वांटिटीज की बात करूं तो टोटल क्वांटिटी कहीं ना कहीं ये होगा। मतलब अगर हमें एवरेज निकालना है, weighted average निकालना है, तो उसका फॉर्मूला कुछ इस तरीके से दिखता है। ठीक है, उसका फॉर्मूला कुछ इस तरीके से दिखता है, Q one A one plus Q two A two plus Q three A three etcetera so on up to Q N A N divided by Q one plus Q two plus Q three etcetera so on up to Q N. यही आपके weighted average का फॉर्मूला है, भारित औसत जिसे हम हिंदी में कहते हैं। ठीक, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये फॉर्मूला आया कैसे आया है weighted average. ये भी एक तरीके का एवरेज ही है और एवरेज के डेफिनेशन यानी कि औसत से ही हम इस weighted average के डेफिनेशन को भी निकाल रहे हैं। ठीक है, चलिए अगर आपने इस चीज को लिख लिया है अपने नोटबुक पर, इसको लिख लें एक बार। इससे आधारित एक प्रश्न मैं लूंगा और weighted average के जो क्वेश्चंस होते हैं वो कहीं ना कहीं deviation से भी सॉल्व हो जाते हैं। तो मैं अभी एक प्रश्न यहाँ पर आपके स्क्रीन के ऊपर लाता हूं, उसको मैं weighted average से भी सॉल्व करके बताऊंगा और deviation से भी सॉल्व करके बताऊंगा। ठीक है, उसके बाद फिर हम वापस आएंगे alligation में, मैं बताऊंगा आपको यहाँ पर weighted average बताने का मकसद क्या था। चलिए एक सवाल पहले देखिए, जैसे दिया हुआ है कि एक व्यक्ति है वो क्या करता है, 13 शर्ट्स ऑफ 50 रुपीज ईच खरीद रहा है, 15 पैंट्स ऑफ 60 रुपीज ईच खरीद रहा है, 12 pairs of shoes for 65 rupees a pair खरीद रहा है। Find the value of the each article, find the average value of all the articles. तो यहाँ पर देखिए एक व्यक्ति ने तेरह कमीज खरीदे पचास रुपए प्रति कमीज की दर से, पंद्रह पैंट खरीदे साठ रुपए प्रति पैंट के दर से, और बारह जोड़े जूते खरीदे पैंसठ रुपए प्रति जोड़े जूते के दर से खरीदे। तो सभी वस्तुएं जो इन सभी वस्तुओं का औसत मूल्य क्या है ये हमें ज्ञात करना है। तो आप में से कई लोग इसको सॉल्व कर भी लिए होंगे। यहां पे दिया है कि तेरह शर्ट जो है इसका जो एवरेज प्राइस है वो फिफ्टी रुपीज पर शर्ट दिया हुआ है। देखिए जहां भी इस तरीके से दिया रहता है ना प्रति शर्ट या ईच, यानी कि ये आपका एवरेज का काम कर रहा है, ठीक है। तो ये प्रति शर्ट का एवरेज इतना है। और यहां से अगर पंद्रह पैंट की बात करें तो पंद्रह पैंट का औसत साठ रुपया है, रुपीज सिक्सटी। और साथ में अगर बारह पेयर ऑफ शूज की बात करें तो इसका रुपीज सिक्सटी फाइव है। तो अगर आपसे यहां से एवरेज निकालना है तो आप क्या करेंगे, आप मल्टीप्लाई करेंगे तेरह इंटू पंद्रह पचास को। इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर कहीं ना कहीं छह सौ पचास आ रहा है। इन दोनों को यदि मैं मल्टीप्लाई करूं तो कितना आ जाएगा, कहीं ना कहीं नौ सौ आ जाएगा, नाइन हंड्रेड, ठीक। और इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो कहीं ना कहीं आ जाएगा यहां से सेवेंटी टू और सिक्सटी, मतलब सात सौ अस्सी रुपया, ठीक, सात सौ अस्सी। मतलब टोटल सम की यदि मैं बात करूं, इसको जोड़ने पर आ जाएगा यहां पर तेरह, ये हो गया सत्रह प्लस सात प्लस सात, चौदह प्लस नौ, मतलब कहीं ना कहीं ट्वेंटी थ्री आ रहा है। मतलब two three two three three zero जो है इसका टोटल वैल्यू हो गया, सम हो गया, ठीक। इस तरीके से Q one A one into Q two A two into Q two A three को मल्टीप्लाई करने से इस तरीके से वैल्यू आ गया। अब देखिए टोटल क्वांटिटी कितना है तो इन सबको जोड़ने पर आएगा, इन सबको जोड़ने जाएंगे तो कहीं ना कहीं चालीस आ रहा है, फोर्टी आ रहा है ना, क्योंकि ये पच्चीस हो जाएगा और इसमें पंद्रह, यानी कि कहीं ना कहीं चालीस आ रहा है वैल्यू। तो अब देखिए एवरेज कितना हो गया, तो आप कहोगे सर यहां से पांच बार कटेगा, थर्टी एट टू आ रहा है, थर्टी टू जो है आठ बार कटेगा, पॉइंट टू फाइव, मतलब कहीं ना कहीं जो एवरेज है वो ये है, ठीक। लेकिन हमको यहाँ पर और भी छोटा तरीका पता है, deviation का अप्रोच भी पता है, मैं deviation से भी आपको सॉल्व करके बताऊंगा। फटाफट deviation से और जल्दी सॉल्व हो जाता है, क्योंकि weighted average में कहीं ना कहीं हमें पूरा वैल्यू लेना पड़ रहा है, लेकिन deviation में हमें कहीं ना कहीं बस डिफरेंस लेना होता है मल्टीप्लाइड बाय जितने क्वांटिटीज है, ठीक। अब ये जो प्रोसेस हुआ ऐसा हुआ इसलिए क्योंकि देखिए आप कर क्या रहे हैं, आप पचास को तेरह बार जोड़ रहे हैं, पचास प्लस पचास प्लस पचास प्लस पचास, इस तरीके से आप कितने बार जोड़ रहे हैं, तेरह बार, थर्टीन टाइम्स। और आप क्या कर रहे हैं, साठ को पंद्रह बार जोड़ रहे हैं, आप पैंसठ को बारह बार जोड़ रहे हैं। तो आप खुद बताइए कि पचास को तेरह बार जोड़ने का मतलब क्या हुआ, पचास गुणे तेरह, वही हम यहां पर कर रहे हैं। क्वांटिटी इंटू एवरेज से सम निकलता है, तो इसका सम निकल गया, इसका सम निकल गया पैंट का, और यहां पर आपके जूतों का भी सम निकल गया। इसको जोड़ने पर जो वैल्यू है two three three zero divided by total quantity चालीस है, तो एवरेज निकल के आ जाएगा फिफ्टी एट पॉइंट टू। ये एक तरीका है। अब दूसरा तरीका जो deviation वाला है उसको भी समझ के रखिए, क्योंकि deviation is much more quicker और बहुत फास्ट है deviation से भी इसको सॉल्व करना। तो इसमें deviation में क्या होता है, आपको कोई भी इसमें एज्यूम्ड एवरेज लेना है, एवरेज को एज्यूम कर लेंगे जो आपको पसंद का वैल्यू, आप किसी भी वैल्यू को चाहे आप 50 को ले लीजिए, चाहे आप 60 को ले लीजिए, चाहे आप 65 को ले लीजिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका आंसर सेम आएगा, ठीक। लेकिन deviation बस ये कहता है आपने जो एज्यूम्ड वैल्यू लिया है उससे अगर बड़ा वैल्यू कुछ आ रहा है तो आपको प्लस करना है, उससे छोटा वैल्यू आ रहा है तो माइनस करना है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो मान लेते हैं कि मैं बीच का वैल्यू इसको ले लेता हूं एवरेज 60 को, ठीक। तो 60 अगर मैं एवरेज ले लूं, ठीक, ये हमारा एवरेज है। इससे अब देखना पड़ेगा कि ये इससे 10 कम था, मतलब 10 कम लेकर जा रहे हैं कितने, 13 लोग, मतलब कहीं ना कहीं 130 का नुकसान होगा, तो 130 माइनस में मैं लिख लेता हूं, क्योंकि यहां पर 13-13 करके 10 लोग कम लेकर जा रहे हैं अपने एवरेज एज्यूम्ड से। और यहां पर आप अगर देखेंगे तो 5 एवरेज ज्यादा लेकर जा रहे हैं, 5 एवरेज ज्यादा लेकर जा रहे हैं, तो एक्चुअली यहां पर 5 एवरेज ज्यादा लेकर जाने वाले 12-12 लोग हैं, तो यहां पर प्लस 60 हो जाएगा, क्योंकि 5 मल्टीप्लाइड बाय आपको 12 भी करना पड़ेगा, तो टोटल यहां पर deviation प्लस का 60 आएगा, और 60 के साथ 60 का deviation 0 होता है तो उसको लिखने की कोई आवश्यकता नहीं। ओवरऑल ये जो एवरेज है ये कहीं ना कहीं 40 लोगों में बंटने वाला है, 13, 12 और 15, इन तीनों को सम क्या है 40 है, तो 40 आर्टिकल में ये deviation बटेगा, तो इसलिए मुझे यहां पर डिवाइडेड बाय 40 करना होगा। यही हम deviation देख चुके हैं लास्ट क्लास में। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो माइनस का 130 और प्लस का 60, मतलब टोटल कितना है तो माइनस का 70 है, माइनस सेवेंटी। माइनस सेवेंटी को अगर मैं 4 यानी 40 से काटूं तो कहीं ना कहीं माइनस वन पॉइंट सेवन फाइव आएगा, मतलब एवरेज जो है वो है 60 माइनस वन पॉइंट सेवन फाइव, और 1.75 मतलब कितना होगा 58.25 ही होगा। तो ये ज्यादा आसान है deviation से सॉल्व करना, ठीक। तो weighted average में भी कहीं ना कहीं जो चीजें हैं वो ज्यादा आसान होता है कि आप इस तरीके के सवाल को deviation से ही करें, वो ज्यादा तेजी से आपको उत्तर दे देता है, ठीक। चलिए अब हम वापस आते हैं alligation में कि मैंने आपको ये सारी बातें बताई, weighted average को बताया तो क्यों बताया। तो देखिए इससे पहले कि हम आगे बढ़े आप इस चीज को ध्यान रखिए कि weighted average में अगर इस तरीके का फॉर्मूला है तो weighted average does not change if we take the ratio of the values of quantities. अगर हम कुल मात्राओं का अनुपात मान लेते हैं तो भारित औसत में कोई बदलाव नहीं आता, क्योंकि इस तरीके का सवाल हम रेशियो में देख चुके हैं कि ऊपर और नीचे अगर सेम वैल्यूज है, जैसे Q1 है, यहां पर भी Q2 है, Q2 है, Q3 होगा ये, सॉरी Q3 A3 होगा, Qn AN होगा। इस तरीके से अगर आप इसके घात में देखें, पावर में देखें तो 1 1 1 1 हर जगह चल रहा है, यहाँ पे भी 1 1 1 1 हर जगह चल रहा है। मतलब मैं Q1 का अनुपात ले लूं Q2 के साथ और Q2 का अनुपात ले लूं Q3 के साथ, इस तरीके से सभी का अगर मैं अनुपात ले लूं Qn तक और उसके बाद मैं एवरेज निकालूं तो एवरेज में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं जो वैल्यूज है वो ऊपर नीचे सेम है और वो कट जाएंगे रेशियोज में। रेशियो में भी मैंने आपको ये बात बता के रखा। तो क्वांटिटीज का रेशियो लेकर अगर आप एवरेज कैलकुलेट कर रहे हैं तो weighted average में कोई फर्क नहीं पड़ता। पिछले वीडियो में भी मैंने किसी किसी वीडियोस में, किसी किसी क्वेश्चंस में क्या ना, मैंने कहीं ना कहीं रेशियो लिया था, तो अभी आपको समझ में आ जा, आ गया होगा कि मैंने रेशियो लिया था तो क्यों लिया था, ठीक है। चलिए अब मैं वापस आता हूं alligation में। जैसे कि मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया, ठीक है, कि alligation क्या है। तो alligation है एवरेज को सॉल्व करने का एक तरीका। तो कौन से एवरेज को सॉल्व करने का तरीका, जहां जहां पे weighted average लग रहा है इस तरीके के एवरेज को। तो मान लेते हैं कि मैंने यहां पर बताया क्वांटिटी Q1 जो है उसका एवरेज A1 है, क्वांटिटी Q2 जो है इसका एवरेज A2 है, सच that A2 जो है वो A1 से बड़ा है, तो इसका अगर ओवरऑल एवरेज A होगा तो इसका A जो है A2 और A1 के बीच में लाई करेगा। ये सब बात आप सब अभी तक जान ही चुके होंगे, ठीक है। तो ओवरऑल एवरेज जो है A, ये जो ओवरऑल एवरेज A है, इस एवरेज A को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला हमने देख लिया, ये है Q1 A1 plus Q2 A2 divided by Q1 plus Q2। यही है फॉर्मूला। क्यों है ये भी समझ में आ गया। अब यहां से हम, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या आप मेरे को Q1 अनुपात Q2 दे सकते हैं कि नहीं दे सकते? आप अगर मुझे Q1 अनुपात Q2 यहां से निकाल के दे देंगे तो मेरा alligation का जो फॉर्मूला है वो बन जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं alligation में हमने शुरुआती तौर पे देखा कि क्वांटिटी का रेशियो जो है वही जो है उसी के ही तहत हम कहते हैं कि ये alligation है। तो देखिए इसमें यदि मैं क्वांटिटी का रेशियो निकालना चाहूं तो कैसे निकलेगा, आपको रीअरेंज करना पड़ेगा थोड़ा सा, लेकिन मिल जाएगा चीजें। अब देखिए इस क्वांटिटी वन और क्वांटिटी टू को इस तरफ ले जाते हैं लेफ्ट हैंड साइड में, तो ये ए से मल्टीप्लाई होगा Q1 plus Q two, ठीक है, ये मल्टीप्लाई होगा और राइट साइड में आपका बन जाएगा Q1 A1 plus Q two A two. तो अगर मैं इस ब्रैकेट को पूरी तरह से खोलूं तो ए क्यू वन बनेगा, यहां पर आपका बन जाएगा A Q two, A Q two है ना, यही बनेगा। अब करना क्या है, इस Q1 वाले वैल्यू को एक साइड रख लेते हैं और ये जो Q2 वाले वैल्यू को एक साइड रख लेते हैं दूसरे तरफ, ठीक है, इसको एक साइड और दूसरे वाले को एक साइड, इस तरीके से इसको रीअरेंज करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए यहां से अगर मैं Q1 देख रहा हूं, ये Q1 देख रहा हूं, Q1 और Q1 को कॉमन निकाल लेंगे तो इधर बचेगा A minus A one, और दूसरे तरफ अगर ये Q2 है, Q2 है, दोनों में से Q2 कॉमन निकाल लूंगा तो क्या बचेगा, तो A2 minus A बचेगा। यही आ रहा है फॉर्मूला। मतलब कि कुल अगर फॉर्मूले को हम देखें तो कहीं ना कहीं Q1 बटे नीचे क्या आया तो A2 minus A आया, और Q2 बटे क्या आया तो A minus A one आया। Q1 by A two minus A आ रहा है और Q2 by A minus A one आ रहा है। कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं कि इसका जो रेशियो है वो कुछ नहीं है बल्कि A to minus ए अनुपात में देखोगे तो A minus ए वन, यही चीज हमने देखा था, alligation का फॉर्मूला यही कहता है। तो कहीं ना कहीं alligation जो है वो एवरेज को सॉल्व करने का एक तरीका है, ठीक है, और यही आपका alligation कहता है कि क्वांटिटी को जो अनुपात है वो ओवरऑल एवरेज का दूसरे वाले एवरेज के साथ जो डिफरेंस आ रहा है इसी के अनुपात में रहता है। मतलब Q1 का जो रेशियो है वो प्रोपोर्शनल टू होगा ओवरऑल एवरेज और दूसरे के साथ जो डिफरेंस है, यानी कि देखिए अगर Q1 है तो Q1 का दूसरे के साथ डिफरेंस क्या आएगा, A2 और A का डिफरेंस, और Q2 का डिफरेंस, Q2 का रेशियो चाहिए तो दूसरे के साथ, मतलब इसके साथ नहीं, इसके साथ जो डिफरेंस आया वो आपको इस तरफ लिखना होगा। तो देखिए कुल मिला के ग्राफिकली हम इसको इसी तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं।
मैं इन चीजों को अब यहाँ से हटा देता हूँ। ग्राफिकली अगर हम इन चीजों को रिप्रेजेंट करने जाएं तो कहीं ना कहीं इस तरीके से दिखेगा कि यहाँ पर अगर ए वन है, यहाँ पर ए टू है और यहाँ पर ए है, ठीक। अगर मुझे क्यू वन अनुपात क्यू टू चाहिए तो मैं यहाँ लिखूंगा ए टू माइनस ए, जो कि है उन दोनों का डिफरेंस। राइट साइड वालों का डिफरेंस जो है कहीं ना कहीं यहाँ पे आ जाता है, मतलब ए टू और ए का डिफरेंस निकाल के यहाँ लिखना है। दूसरे तरफ क्या लिखना है तो ए माइनस ए वन लिखना है और यहाँ पर अनुपात लगा देना है। तो यही जो अनुपात है वो इस वाले क्वांटिटी क्यू वन का और इस वाले क्वांटिटी क्यू टू का रेशियो रहेगा, यही फॉर्मूला है। तो एक्चुअली alligation ये है, लेकिन हम इसको लगाते कैसे, तो ऐसे लगाते हैं। क्लियर है? यहां तक अब आपको समझ में आ गया होगा alligation का थ्योरी पार्ट। इतना ही थ्योरी पार्ट है, इसी के ऊपर सब सवाल बेस्ड होते हैं। और आप कॉन्सेप्ट को पकड़ के रखिए, क्योंकि सवाल बनाने के लिए तो बहुत सारे तरीके हैं और सैकड़ों सवाल बन सकते हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट जो है वो इतना ही है, ये चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब इस चीज का ध्यान रखिए कि क्वांटिटी के रेशियो लेने से एवरेज पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। चलिए अब यहां तक जो थ्योरी हमने देखा, इससे हम एक एक सवाल लगाएंगे, ठीक है। और जहां जहां weighted average लगता है वहां वहां पे आपका जो है ये एवरेज भी लगेगा, alligation भी लगेगा। तो weighted average कहां कहां लगता है उसके बारे में मैं आपको थोड़ा बता देता हूं। देखिए weighted average में आपने देखा कि अलग-अलग क्वांटिटीज का अलग-अलग जब एवरेज लग रहा है, ठीक है, तो हम यहां पर weighted average लगाते हैं, weighted average लगाते हैं। मतलब अलग-अलग मात्राओं का जब अलग-अलग आपको औसत दिया हुआ है वहां पे हम weighted average लगाते हैं, यानी कि भारित औसत वहां पे हम लगाते हैं, ठीक। तो जहां जहां पे भारित औसत लगता है वहां वहां पे alligation लगता है। आप तो इस बात से सहमत है, मतलब alligation कहां लगाना है इसके ऊपर जो कंफ्यूजन है वो यहां से अभी जो मैं चीजें बताऊंगा उससे आपका क्लियर हो जाएगा। देखिए weighted average का जो फॉर्मूला है वो ऐसे ऐसे जगह पे लगता है जहां जहां पे अलग-अलग मात्रा पे अलग-अलग प्रतिशत मान लग रहा है, क्योंकि अलग-अलग मात्रा जो है कहीं ना कहीं क्वांटिटी का काम करता है, ठीक है, और इस क्वांटिटी पे जो लगा हुआ प्रतिशत जो है वो कहीं ना कहीं एवरेज का काम करता है। तो अलग-अलग क्वांटिटी पे अलग-अलग परसेंटेज लग रहा है तो वहां पे भी weighted average लग जाता है। इसलिए जब पिछले वाले वीडियो में मैंने कुछ क्वेश्चंस भी लिए थे कि एक क्लास में 40 बच्चे हैं जिसमें से पच-, अ, कुछ परसेंटेज गर्ल्स है, कुछ परसेंटेज बॉयज है, तो डायरेक्टली हम यहाँ पर परसेंटेज में जो बॉयज और गर्ल्स है उसका रेशियो हम ले ले रहे थे, उसमें से जो प्रतिशत मान है वो कहीं ना कहीं एवरेज का काम कर रहा था। तो आपको ये भी समझना होगा कि अलग-अलग क्वांटिटी में जो अलग-अलग परसेंटेज वैल्यूज लग रहा है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी एवरेज लग जाता है। अब कुछ ऐसे टॉपिक्स जो कवर नहीं हुए हैं उसके बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूं, यहां पर उसका सवाल भी रहेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम देखें कि क्वांटिटी में परसेंटेज लग रहा है तो कॉस्ट प्राइस में यानी कि क्रय मूल्य में, क्रय मूल्य में आपका या क्वांटिटी में कभी-कभी प्रॉफिट परसेंटेज, परसेंटेज प्रॉफिट या परसेंटेज लॉस के ऊपर सवाल लगते हैं। तो यहां पर आप alligation में भी देखेंगे कि इस तरीके के प्रश्न बनेंगे, ठीक है। इसके बाद यानी कि, अ, किसी किसी क्रय मूल्य और प्र-, किसी किसी वैल्यूज पे आपके प्रतिशत लाभ और प्रतिशत हानि लग रहा है, तो वहां पे भी आपका कहीं ना कहीं alligation लगता है, ठीक है। अब देखिए मार्क प्राइस पे, मार्क प्राइस जो होता है यानी अंकित मूल्य, अंकित मूल्य, अंकित मूल्य पर अगर हम डिस्काउंट प्रतिशत लगा रहे हैं, डिस्काउंट परसेंटेज डिस्काउंट, ठीक है, डिस्काउंट का प्रतिशत लगा रहे हैं, तो यहां पर भी कहीं ना कहीं आपका alligation लगेगा। अगर अलग-अलग मार्क प्राइस पे अलग-अलग डिस्काउंट परसेंटेज लग रहा है तो वहां पे भी आपका alligation लगता है, ठीक है। क्योंकि ये जो डिस्काउंट परसेंटेज है वो किस पे लगता है, तो क्वांटिटी पे। तो ये परसेंटेज जिस क्वांटिटी पे लग रहा है, इस, इस तरीके का कहाँ, कहीं भी सवाल आपको दिखा वहां पर alligation लगेगा। जब दो अलग-अलग मात्राओं पे, पहले वाले में कुछ अलग प्रतिशत, दूसरे वाले में कुछ अलग प्रतिशत लग रहा है, ओवरऑल प्रतिशत आपको दिया हुआ है, ऐसे सवालों में alligation लगता है। एक और है, जैसे कि सिंपल इंटरेस्ट में हम देखेंगे प्रिंसिपल, प्रिंसिपल यानी कि जो मूलधन है, मूलधन में, मूलधन में जो ब्याज की दर होती है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, ब्याज की दर, जिसको क्या कहते हैं हम, ब्याज की दर। इसके बारे में हम चर्चा करेंगे आने वाले वीडियोस में, लेकिन अभी आप समझ के रखिए कि alligation कहां कहां लगता है, तो ऐसे प्रश्न में लगता है, और टाइम स्पीड डिस्टेंस में भी लगता है, जब अलग-अलग टाइम में यानी अलग-अलग समय में, ठीक है, अलग-अलग समय में अलग-अलग हमारी क्या है, गति है, यानी कि स्पीड है, यानी कि क्या है, तो गति है। इस तरीके के सवाल में भी कहीं ना कहीं alligation लगता है। तो बहुत लोगों को कंफ्यूजन भी रहता है कि सर alligation लगाए तो कहां लगाए, तो इस चीज को आप याद रखिए कि ऐसे मोटे तौर पे जब दो अलग-अलग क्वांटिटीज की बात हो रही है, पहले क्वांटिटी का अलग प्रॉफिट परसेंट, दूसरे क्वांटिटी का अलग प्रॉफिट या लॉस परसेंट, और ओवरऑल आपको अलग प्रॉफिट या लॉस परसेंट दिया हुआ है, ऐसे सवाल में जरूर और जरूर आपका alligation लगेगा, ठीक है। तो ये कुछ बातें हो गई कि alligation को लगाना है तो कहां लगाना है। पहले हमने थ्योरी पार्ट देख लिया, अब ये भी बता दिया मैंने कि कहां पे alligation लगता है। चलिए, आशा करता हूं आपने इसको नोट डाउन किया होगा। आगे बढ़ते हैं, अब हम एक एक करके सारे सवाल देखेंगे। यहां से अब आपका थ्योरी पार्ट कंप्लीट है, अब यहां से हम क्वेश्चंस देखेंगे, सभी क्वेश्चंस जो आपके alligation से रिलेटेड है। चलिए स्टार्ट करते हैं। A person mixes wine with spirit. The prices of 1 liter wine and spirit are 100 rupees and, uh, 170 rupees respectively. How much quantity of spirit should be mixed with 50 liters of wine so that there is neither profit nor loss if the mixture is being sold at 150 rupees per liter? एक व्यक्ति वाइन के साथ स्पिरिट को मिलाता है और क्या होता है कि 1 लीटर वाइन और स्पिरिट की कीमत आपको दी हुई है 100 रुपया क्रमशः है और 170 रुपया है। दूसरी बात बोल रहा है 50 लीटर के वाइन के साथ कितने मात्रा का स्पिरिट मिलाना चाहिए ताकि ना तो लाभ हो और ना तो नुकसान हो अगर इसे 150 रुपए प्रति लीटर पर बेचा जाए। तो सबसे पहली बात, हम यहां पर जिस ऑर्डर में लिख रहे हैं ये ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं इस तरफ वाइन लिख रहा हूं, इस तरफ स्पिरिट लिख रहा हूं, तो यहां पर मुझे वाइन का प्राइस लिखना होगा जो कि क्या है, 100 रुपया।
ये खरीदी का दाम है और ये 170 रुपये। जब भी हम यहाँ पर 100 रुपए में वाइन खरीद रहे हैं और स्पिरिट को 170 रुपए में खरीद रहे हैं, तो ओवरऑल यहाँ पर जो है ये आपका खरीदी का दाम रहेगा। यहाँ पर अगर मिक्सर हो गया, इस मिक्सर को मिलाने के बाद यहाँ जो दाम आपको लिखना होगा वो खरीदी का दाम लिखना होगा, खरीदी का दाम। लेकिन आपको यहाँ पर जो दाम दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है, being sold at, being sold at मतलब बेचा जाता है। तो आप इस चीज का ध्यान रखिए कि इस प्राइस में बेचने पर ना तो लाभ हो रहा है ना तो हानि हो रहा है, there is no profit no loss. इसका मतलब यह है कि अगर आपने इस मिक्सचर को खरीदा भी था तो वो खरीदने का दाम भी 150 था और आप बेच रहे हैं 150 में, जिसमें नो प्रॉफिट नो लॉस हुआ, तो वहां पे भी इसका दाम जो है वो कहीं ना कहीं 150 ही है। तो आप डायरेक्टली यहां पर 150 लिख सकते हैं, इसमें कोई गलती नहीं है, क्योंकि भले यहां सवाल में दिया हुआ है कि इसको बेचने का दाम है, लेकिन अगर हम यहां पर खरीदने का दाम लिख रहे हैं, यहां खरीदने का दाम लिख रहे हैं, तो यहां पर आप खरीदने का दाम ना लिखकर बेचने का दाम लिखेंगे तो गलत है। लेकिन यहां पर बेचने के दाम के साथ साथ एक बात और एक्स्ट्रा लिखा हुआ है कि ना तो लाभ हो रहा है ना तो प्रॉफिट हो रहा है, नो प्रॉफिट नो लॉस। तो इसके लिए आप डायरेक्टली यहां पर 150 लिख सकते हैं, क्योंकि 150 ही इसका खरीदने का दाम भी रहेगा। ठीक है, मैं आगे आने वाले सवालों में आपको बताऊंगा जब कभी-कभी ऐसा खरीदने का दाम यहां दे दिया लेकिन यहां बेचने के दाम के साथ-साथ प्रॉफिट परसेंटेज दिया रहता है, उस तरीके के सवाल में भी मैं बताऊंगा कि क्या करना है। पहले तो ये सिंपल सा सवाल है जिसमें डायरेक्टली इन तीनों वैल्यूज में आपको alligation लगाना है। तो इस तरफ क्या आएगा, तो 170 माइनस 150 आएगा। हमेशा ये वैल्यू एक से बड़ा दूसरे से छोटा होता है, इस चीज का ध्यान रखना। ठीक है, यहां पर क्या लिखोगे तो 150 माइनस 100, क्योंकि यहां पर 170 बड़ा था तो यहां पर 170 में से 150 माइनस करके लेफ्ट में लिखा, और क्योंकि यहां पे 100 छोटा था तो 150 में से 100 माइनस करके राइट हैंड साइड में हमने इसको लिखा हुआ है। तो कहीं ना कहीं जो रेशियो बन रहा है वो कितने का बन रहा है, यहाँ पे 20 आ रहा है और यहाँ पे 50 आ रहा है, मतलब दो अनुपात पांच। मतलब वाइन और स्पिरिट को जिस रेशियो में मिलाना है, ये क्वांटिटी का रेशियो अब आ चुका है वाइन और स्पिरिट का, वो है दो अनुपात पांच। अब सवाल में क्या दिया हुआ है, सवाल में दिया हुआ है कि बीस पचास लीटर वाइन के साथ कितने स्पिरिट को मिलाना चाहिए, how much quantity of spirit should be mix with 50 litres of wine. तो आपको सवाल में दिया हुआ है कि ये जो दो है ये वाइन का अनुपात है, इसके जगह पे हमने कितना मिलाया तो 50 लीटर स्पिरिट मिलाया, 50 लीटर स्पिरिट मतलब आप देखिए इसमें कितना गुणा हो रहा है, 25 गुणे हो रहा है कि नहीं, दो में 25 गुणा करने पर क्वांटिटी आए। तो आपसे जब पूछा जा रहा है कि आप इसमें वाइन कितना मिलाएंगे तो कहीं ना कहीं 5 में भी आपको क्या करना होगा, तो यहां पर 25 गुणे करना होगा, जो कि कितना होगा 125 लीटर्स ही होगा। क्लियर है, मतलब बी जो है सवाल का सही उत्तर है, बिल्कुल करेक्ट जवाब है। चलिए आशा करता हूं ये पहला सवाल आपको समझ में आया होगा और यही अप्रोच हम फॉलो करेंगे। यहां पर एक्सप्लेनेशन करना था करके मैंने धीरे-धीरे चीजें सारी चीजें आपको समझाई, हालांकि आपको alligation के सवाल में इतना समय नहीं लगता है, बहुत ही आसान से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहां पे दिया हुआ है a merchant purchase two types of tea rated for rupees 250 per quintal and 290। In 150 quintal of the second, how much quantity of first tea should be mixed so that selling them at one three fifty rupees there is a profit percentage of 25%. तो अब देखिए यहां पर आपको ये खरीदी का दाम दिया हुआ है, ये भी खरीदी का दाम दिया हुआ है, लेकिन यहां पर आपको बेचने का दाम दिया है, लेकिन उसके साथ बोल रहा है आपको 25% का प्रॉफिट है। ठीक, हिंदी में भी पढ़िए एक बार, ढाई सौ रुपए प्रति क्विंटल और 290 प्रति क्विंटल की दर से हमने दो प्रकार के चाय पत्ती खरीदे थे, और साथ में बोल रहा है कि यहाँ पर दूसरे क्विंटल का अगर 150 क्विंटल हम ले रहे हैं, दूसरे वाले प्रकार का 150 क्विंटल ले रहे हैं, तो पहले प्रकार का कितना लेना चाहिए, तो पहले प्रकार का चाय कितना लेना चाहिए ताकि हम यहाँ पर जब इतने रुपए प्रति किलोग्राम जब बेच रहे हैं इसे तो हमें 25% का प्रॉफिट हो रहा है। अब देखिए पहले वाले की बात करें और दूसरे वाले की बात करें तो पहले वाले का दाम जो है वो ढाई सौ रुपया, दूसरे वाले का दाम जो है कहीं ना कहीं दो सौ नब्बे रुपया। अब अगर आप डायरेक्टली इसमें पिछले सवाल के जैसे 350 रुपए लगा दें तो कहीं ना कहीं ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि यहां पर आप खरीदी का दाम लिख रहे हैं, यहां पे खरीदी का दाम लिख रहे हैं, तो यहां पर आपको खरीदी का दाम लिखना होगा, यहां पे 350 आप नहीं लिख सकते। अब देखिए कुछ चीजें जो मैं आपको आगे चल के समझाऊंगा प्रॉफिट एंड लॉस में, वो यहां पर मैं आपको छोटा सा बता देता हूं। पच्चीस परसेंटेज का मतलब क्या होता है? पच्चीस परसेंटेज का मतलब होता है पच्चीस बटा सौ, मतलब कि एक बटा चार, वन बाय फोर। मतलब कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का जो अनुपात है वो कॉस्ट प्राइस बन जाएगा 4 और सेलिंग प्राइस इसके ऊपर प्लस वन करने पर 5 आ जाएगा। पा-, चार अनुपात पांच का आपका रेशियो होता है सीपीएसपी का, जब 25% दिया हुआ है। अब आपको बताया है कि मिक्सर के बारे में आप इसको 25% के प्रॉफिट पर बेच रहे हैं, तो मिक्सर का क्रय मूल्य अगर 4 है तो विक्रय मूल्य 5 होगा, और यहां विक्रय मूल्य दिया हुआ है 350, 350, मतलब कहीं ना कहीं आपने इसमें 70 गुना किया तो इसमें भी आपको 70 से मल्टीप्लाई करना होगा और ये आपका वैल्यू हो जाएगा 280 का। मतलब इसका जो दाम है, जो मिक्सचर है, उस मिक्सचर का जो दाम है वो कहीं ना कहीं कितने का है, तो 280 रुपया का है। तभी ना जाके 350 पर बेचने पर आपको इतने का प्रॉफिट हुआ। अब इसमें आप alligation लगा सकते हैं, हमेशा ये वैल्यू जो है एक से छोटा तो दूसरे से बड़ा होगा, 350 लगाओगे तो दोनों से बड़ा था, इंपॉसिबल है, 350 आ ही नहीं सकता इसका एवरेज। ठीक है, चलिए अब यहां से इसका अब हम वैल्यू निकालते हैं रेशियो का कि क्वांटिटी का रेशियो क्या है। तो 290 और 280 इन दोनों का जो डिफरेंस है उसको आपको इस तरफ लिखना होगा, तो 10 लिखेंगे इस तरफ। 250 और 280 का जो डिफरेंस है यानी 30 का, उसको आपको इस तरफ लिखना होगा तो यहां पर 30 आ जाएगा। मतलब पहले प्रकार और दूसरे प्रकार का जो चाय है उसके कम क्वांटिटी की बात करें, यानी कि इसका जो टोटल मात्रा है उसकी अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं ये एक अनुपात तीन है।
और साथ में दिया हुआ है कि दूसरे वाले का हमने इन 150 क्विंटल ऑफ सेकेंड, मतलब दूसरे वाले का कितना लिया था हमने, 150 क्विंटल लिया था, 150 क्विंटल। अगर दूसरे वाले का 150 क्विंटल ले रहे हैं तो पहले वाले का तो 50 क्विंटल ही लेना पड़ेगा ना, क्योंकि आपका जो रेशियो है, रेशियो कहता है कि मैं एक अनुपात तीन में हूं और तीन बराबर अगर 150 है, मतलब यहां अगर 50 गुना है तो यहां पे भी 50 गुने होगा, मतलब पहले वाले का हमने 50 क्विंटल ही यहां पर मिलाया होगा, तब जाके ये अनुपात जो है आपको वैल्यू देगा 280 का मिश्रण का। क्लियर? कैसे समझ में आ रहा है कि नहीं आप लोग को यहाँ पर अब कि यहाँ पर हमें कैसे alligation को लगाना है? आशा करता हूं आपको अच्छे से ये सारी चीजें समझ में आने लगी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब। तो अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर यहाँ दिया हुआ है, two types of fuels costing 21 rupees per litre and 24 rupees per litre are mixed such that average cost of the resultant mixture is 22.5 liters. What should be the amount of the first fuel if the second fuel is mixed in is 30 liter? तो बहुत सिंपल सा है, पहले वाले का जो दाम है वो दिया हुआ है 21 रुपया लीटर, दूसरे वाले का दिया हुआ है 24 रुपया लीटर। ओवरऑल मिक्स करने के बाद 22.5 आया, तो आप इसमें alligation लगाएंगे तो कहीं ना कहीं इन दोनों का डिफरेंस 24 और 22.5 का 1.5 होता है जो इधर आएगा। 21 और 22.5 का जो डिफरेंस है वो भी 1.5 होता है, ये भी इस तरफ आएगा। मतलब कहीं ना कहीं जो रेशियो बन रहा है वो कहीं ना कहीं एक अनुपात एक का बन रहा है। अब दूसरे वाले का कितना लिया गया, तो दूसरे वाले का 30 लीटर लिया गया, 30 लीटर्स। तो पहले वाले का भी सेम अनुपात है 1, तो यहां पर भी 30 लीटर लिया जाएगा। तो इससे आसान सवाल नहीं बन सकता एग्जाम में, ठीक है। तो डी जो है सवाल का उत्तर होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, यहां दिया हुआ है 60 kgs of certain variety of rice at rupees 32 per kg is mixed with 48 kg of another variety of rice and the mixture is sold at a profit of price of 28 rupees per kg. If there is no profit, no loss, then what is the new selling price of the second, what is the selling price of the second variety? ठीक है, न्यू नहीं होगा, सेलिंग प्राइस बस होगा, selling price of the second variety of the rice. ठीक है, तो 32 रुपए प्रति किलोग्राम के निश्चित किसी, किसी किस्म के 60 किलोग्राम वाले चा-, चावल को दूसरे वाले के 48 किलोग्राम वाले चावल से मिलाया जाता है। मतलब पहले वाले का आपको दाम दिया हुआ है 32 रुपया और साथ में बोल रहा है कि आप इसका 60 केजी ले रहे हैं और दूसरे वाले का जो हम ले रहे हैं वो है 48 केजी। ठीक, इन दोनों को मिलाया जा रहा है और मिलाने के बाद जो औसत आपका मिश्रण हुआ वो हुआ कहीं ना कहीं इतने रुपए का। ठीक है, इसमें बेचा जाता है, साथ में बोला गया है कि कोई लाभ ना हानि है, मतलब कहीं ना कहीं क्रय मूल्य भी 28 ही होगा। ठीक, अब इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे बताना है कि आपको पहले वा-, दूसरे वाले चाय पत्ती का जो दाम है वो बताना है। मतलब अभी तक आपको ये 1 और 2 का जो प्राइस है वो दिया जा रहा था, यहाँ आपको क्वांटिटी दे दिया और आपको बोल रहा है प्राइस निकालना। तो ये भी आसान से ही बात है।
आपको बस यहां पर देखना है कि वैल्यू कितना आ रहा है। 32 और 28 को माइनस करो तो कहीं ना कहीं 4 आएगा। क्वांटिटी का रेशियो लेने से, क्वांटिटी का रेशियो लेने से एवरेज में कोई चेंज नहीं आता। तो यहाँ 60 किलोग्राम और जो 48 किलोग्राम दिया हुआ है इसको मैं 12 से काट के ऐसा भी तो लिख सकता था कि पांच अनुपात चार में क्वांटिटी है, और जब यहाँ 4 है तो इधर भी 4 है, तो अगर यहाँ 5 है तो यहाँ पर भी 5 होना चाहिए, ठीक। अब आप मुझे बताइए कि यहाँ वाला वैल्यू क्या होगा, 28 पे 5 जोड़ना होगा कि 28 पे 5 घटाना होगा। आप देख रहे हैं कि ये जो 32 है कहीं ना कहीं 28 से बड़ा है, मतलब ये 4 इसमें जुड़ा हुआ था, और 28 जो है हमेशा इन दोनों वैल्यूज के बीच में ही होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं अगला वैल्यू जो होगा यहाँ वाला वो 28 से 5 कम होगा, क्योंकि इन दोनों का डिफरेंस दोगे तो कहीं ना कहीं यहाँ 23 आएगा, ठीक है। तो 23 और 28 का डिफरेंस यहाँ पे 5 लिखा था, तो अब हम बैक कैलकुलेट करके यहाँ पर वापस यहाँ पे 23 पे जा रहे हैं। तो डी जो है सवाल का सही उत्तर। क्लियर, यहाँ पर समझ में आ गया आपको। आगे बढ़ते हैं। Two containers contain spirit and water are mixed respectively in the ratio two is to one and three is to seven. Find the ratio in which these are to be mixed so that the ratio of spirit and water be seven is to nine. देखिए दो कंटेनर जो है जिसमें स्पिरिट और वाटर जो है वो दो अनुपात एक में थे और तीन अनुपात पांच के सात के अनुपात, अनुपात में थे। नए मिश्रण में स्पिरिट और पानी का अनुपात अगर सात अनुपात नौ प्राप्त करना है तो उसमें आपको बताना है कि कंटेनर के दो मिश्रण को किस अनुपात में मिलाया जाना चाहिए। मतलब फिर से एक बार आपको यह बताया जाना चाहिए कि बताना है किस क्वांटिटी में दोनों चीजें मिलाई गई। पहले वाले में आपको दिया हुआ है कि एवरेज जो है, मतलब जो रेशियो दिया हुआ है स्पिरिट और वाटर का, पहले वाले में आपको दिया हुआ है स्पिरिट और वाटर का जो रेशियो है वो दो अनुपात एक का है, दूसरे वाले में जो है वो थ्री टू सेवन का है। इन दोनों को जब मिला दिया जाता है तो तीसरे में स्पिरिट और वाटर का जो रेशियो है वो बनता है सेवन इज टू नाइन का। तो आपसे पूछा जा रहा है कि भाई इसको और इसको किस अनुपात में मिलाएं कि टोटल अनुपात यहाँ पे इस तरीके से। तो इस तरीके के सवाल में क्या करना है, आप देखिए ये स्पिरिट है, ये वाटर है, ठीक, ये स्पिरिट है, ये वाटर, एक तरीके से ये एवरेज के जैसा ही बनता है, ठीक है। इसमें आपको करना क्या है, अगर आप इस सवाल को दो तरीके से ले सकते हैं, या तो आप स्पिरिट की वैल्यूज से सॉल्व करना चाहते हैं तो स्पिरिट की वैल्यूज से तीनों जगह लेना होगा, अगर आप वाटर से लेना चाहते हैं तो वाटर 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 तीनों जगह पे वाटर का क्वांटिटी आपको लेना होगा। क्वांटिटी लेने का मतलब ये है नहीं, ये नहीं कि अगर यहाँ एक दिखा तो एक ले लें, यहाँ नौ दिखा तो नौ ले लें, यहाँ सात दिखा तो सात दे, ऐसा नहीं। आपको क्या करना है, जैसे कि अगर मैं यहाँ पर स्पिरिट से सॉल्व कर रहा हूं तो यहाँ पर दो आउट ऑफ तीन है, तीन में से दो स्पिरिट है, इसमें अगर देखोगे तो सात है टोटल सोलह में से, इसमें यदि मैं देखूं तो कहीं ना कहीं तीन है आउट ऑफ दस में से। तो अब इन तीनों वैल्यूज में आपको alligation लगाना होगा, इन तीनों वैल्यूज में आपको alligation लगाना होगा, ठीक है। तो क्योंकि ये वैल्यू बड़ा है तो यहां पर हम लिखेंगे दो बटे तीन माइनस ऑफ सात बटे सोलह, और इस तरफ आप लिखोगे तीन बटे, अ, सात बटे सोलह माइनस ऑफ तीन बटे दस।
इन दोनों का जो अनुपात आएगा वही हमारा ओवरऑल अनुपात होगा। तो एलसीएम ले लेते हैं, इसका 80 आएगा, ऊपर 5 मल्टीप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं 35 और यहाँ पर 8 मल्टीप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं आपका 24 बनेगा, ठीक। इस तरफ से अगर हम एलसीएम लेते हैं तो इसका एलसीएम कहीं ना कहीं 48 आ रहा है, 48, 16 यहाँ पे जाएगा, सॉरी तीन सोलह जाएगा तो यहाँ 32 आएगा, 3 यहाँ पे जाएगा तो कहीं ना कहीं 21 आएगा। मतलब जो रेशियो बन रहा है, पहले वाले का रेशियो अनुपात दूसरे वाले का जो रेशियो बन रहा है वो कितना आ रहा है। इन दोनों को अगर मैं माइनस करूं 35 और 24 को तो कहीं ना कहीं ग्यारह बटे अट्ठाईस आ रहा है, ग्यारह बटे अस्सी आ रहा है, सॉरी। दूसरे तरफ यदि देखेंगे तो 32 में से 21 जाएगा तो 11 आएगा, 11 डिवाइडेड बाय 48 आ रहा है, 48, ठीक है। अब इसका रेशियो देखिए कितना होता है, 11 से 11 कट गया, 16 से काटोगे तो यहाँ 5 और यहाँ पे 3 आ रहा है, मतलब जो रेशियो बना वो बना वन बाय फाइव अनुपात वन बाय थ्री। अब इसका रेशियो निकालना बहुत आसान सी बात है, हम लोग पहले भी देख चुके हैं, 3 को उठा के यहाँ पे, 5 को उठा के यहाँ ले जाइए तो तीन अनुपात पांच जो उत्तर हो जाएगा, ठीक। जब भी अनुपात ऐसा आता है कि एक बटे पांच और एक बटे तीन, तो इसको लाते कैसे हैं, मेन रेशियो में 5 यहाँ चला जाएगा, 3 यहाँ चला जाएगा, तीन अनुपात पांच जो है कहीं ना कहीं इसका करेक्ट रेशियो है कि इस रेशियो में दोनों को मिलाओगे तो कहीं ना कहीं ये आएगा, ठीक है। अब मैंने यहां पर जो सॉल्व किया ये स्पिरिट को लेकर सॉल्व किया। आप लोग का होमवर्क है ये चेक करना कि आप यहां पर स्पिरिट ना लेकर वाटर लीजिए। आप यहां पर क्या लेंगे, वन बाय थ्री लेंगे क्योंकि वाटर का क्वांटिटी वन बाय थ्री है। यहां पर आप सात बटे दस लेंगे और यहां पर आप इसमें से वाटर का क्वांटिटी ले, लेंगे नाइन बटे सिक्सटीन। इसमें भी आप चेक करिए कहीं ना कहीं थ्री रेशियो फाइव ही आएगा, ठीक। दोनों में से कोई भी एक लेना है, अगर स्पिरिट ले ले हो तो तीनों जगह स्पिरिट, अगर वाटर लेना है तो तीनों जगह वाटर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां दिया हुआ है two types of teas are mixed in the ratio of three to five to produce the first quantity. If if they are mixed in the ratio two is to three then they are, uh, they obtain a second quantity. How many kilograms of the first quantity should be mixed with 10 kilograms of the second quantity so that a third quantity of seven is to eleven is produced? पहली गुणवत्ता वाली चाय के उत्पादन करने के लिए तीन अनुपात पांच में के अनुपात में दो प्रकार के चाय मिलाए जाते हैं और दूसरे वाले में यदि उन्हें दो अनुपात तीन में मिलाया जाए तो फिर यहाँ पर दूसरे गुणवत्ता वाला चाय प्राप्त होता है। पहली गुणवत्ता वाले चाय का कितना किलोग्राम दूसरे गुणवत्ता वाले के 10 किलोग्राम से मिलाना चाहिए ताकि इनको मिलाए जाने के बाद सात अनुपात ग्यारह के अनुपात में दोनों के किस्म वाले का तीसरा गुणवत्ता वाला उत्पादन हो, ठीक है। तो ये पिछले सवाल के जैसा ही है सेम, बस यहां पर आपको रेशियो निकालने के बाद एक स्टेप और आगे बढ़ना है। पिछले सवाल में बस रेशियो निकालना था, यहां रेशियो निकालने के बाद क्या करना है, बोला है कि दूसरे वाले का आपको 10 किलोग्राम लेना है, ठीक है, दूसरे वाले का 10 किलोग्राम है तो पहले वाले का कितना किलोग्राम। तो अभी तक तो रेशियो निकालना सीख ही गए और ये भी जान चुके हैं कि दूसरे वाले का अगर 10 किलोग्राम है तो पहला वाला निकालना भी कोई बड़ी बात नहीं है। तो देखिए कैसे सॉल्व होता है। पहले वाले में तीन अनुपात पांच में मिला रहे हो आप दो प्रकार के चाय को तो पहला क्वालिटी बना, दूसरे वाले में इन्हीं दोनों को हम दो अनुपात तीन में बना रहे हैं तो सेकंड क्वालिटी बना। इन दोनों को किस अनुपात में मिलाना है कि ओवरऑल इन दोनों का जो फाइनल रेशियो बनेगा वो सेवन इज टू इलेवन में रहेगा और ये थर्ड क्वालिटी का यहां पर रहेगा।
चाय, ठीक है। तो यहां से आप चाहें तो पहले क्वालिटी से सॉल्व कर रहे हैं तो पहला क्वालिटी, और सेकंड वाले से कर रहे हैं तो सेकंड वाला। जैसे मैं फर्स्ट वाला ले लेता हूं तो यहाँ दो तीन है, तीन डिवाइडेड बाय आठ होगा, यहाँ सात डिवाइडेड बाय अट्ठारह होगा, और यहाँ पे दो डिवाइडेड बाय पांच होगा, ठीक है। तो अब इसमें alligation लगाना है, तो क्योंकि ये वैल्यू बड़ा है और ये वैल्यू छोटा है तो यहाँ पे कहीं ना कहीं दो बटे पांच में से मुझे सात बटे अट्ठारह माइनस करना होगा। दूसरे तरफ क्योंकि ये वैल्यू छोटा है तो इस तरफ मैं क्या लिखूंगा, इस तरफ लिखूंगा सात बटे अट्ठारह माइनस ऑफ तीन बटे आठ, ठीक है। अब बताइए एलसीएम कितना आएगा। इसमें अगर एलसीएम लेने जाऊं तो कहीं ना कहीं वैल्यू 90 का आ रहा है और ऊपर यहाँ पे 18 जाएगा तो 36 माइनस ऑफ 35 आ रहा है, ठीक है। ये हो गया रेशियो में। दूसरे तरफ यदि हम देखते हैं तो यहाँ पर, अ, एलसीएम जो आएगा कहीं ना कहीं 72 का आएगा, 18 चार बार जाता है तो यहाँ पे 28 आएगा, 8 से 9 बार जाता है तो ऊपर 27 आएगा। मतलब हमने जो पहले वाला क्वालिटी और सेकंड वाले क्वालिटी को मिलाया, हमने जो फर्स्ट क्वालिटी और सेकंड क्वालिटी को मिलाया उसका अनुपात जो है वो कुछ इस प्रकार है। फर्स्ट वाले का क्वालिटी और सेकंड वाले का जो क्वालिटी हमने मिलाया इस, इस क्वांटिटी का और इस क्वांटिटी का, वो कुछ इस प्रकार है कि यहां पर जो आ रहा है 36 माइनस थर्टी फाइव बाय नाइनटी, मतलब कितना, तो वन बाय नाइनटी। दूसरे वाले में देखोगे तो कहीं ना कहीं 28 माइनस सत्ताईस बाय सेवेंटी टू है, तो यानी कि वन बाय सेवेंटी टू इस रेशियो में, करेक्ट। तो अब सॉल्व कर लीजिए, 18 से यदि मैं इसे काटूं, 18 से काटूं तो यहाँ पे 5 यहाँ पे 4 आ रहा है, ठीक है। 18 से काटूं तो यहाँ पे 5 यहाँ पे 4 आ रहा है, मतलब इसको 5 को उठा के यहाँ ले जाना होगा, 4 को उठा के, मतलब पहले वाले का क्वांटिटी, यानी ये पहला वाला है टोटल और ये दूसरा वाला है, इस पहले वाले का क्वांटिटी में जब दूसरे वाले को मिलाया जा रहा है तो किस रेशियो में, चार अनुपात पांच में। और सवाल में दिया हुआ है कि ये जो 5 है ये 5 बराबर 10 किलोग्राम है, 5 बराबर 10 किलोग्राम, मतलब उसका दुगना हो रहा है। तो इस 4 का वैल्यू क्या होगा, इसका भी दुगना होगा, मतलब कि कहीं ना कहीं 8 केजी हो जाएगा। सेकंड फोर्थ वाला जो ऑप्शन है ये करेक्ट है। क्लियर है कैसे हमें alligation को हैंडल करना है। ये सबसे मोस्ट कंफ्यूजिंग सवाल होता है जब यहाँ पर इस तरीके के वैल्यू आ जाते हैं। तो मेरी कोशिश यही है कि आपको आसान इसको बना दिया जाए, जो कि मैंने यहाँ कर दिया है, ठीक है। तो इस तरीके के सवाल को आप यहाँ पर इस तरीके से सॉल्व करेंगे कि एक एक क्वांटिटी का आप फ्रैक्शनल वैल्यू ले लेंगे कि कितना कितना क्वांटिटी है, alligation लगाइए, क्वांटिटी आ जाएगा, किस क्वांटिटी पे मिलाना है। आने वाले वीडियो में मैंने बताया है आपको मिक्सचर के क्वेश्चंस भी लूंगा। तो मिक्सचर के क्वेश्चन में क्या होता है, यहां पर आपको क्वांटिटी दिया रहता है, ये जो क्वांटिटी किस क्वांटिटी में ले रहे हैं, ये क्वांटिटी किस क्वांटिटी में ले रहे हैं, ये दिया रहता है, आपको फाइंड करना रहता है ये वैल्यू। तो जब आपको बीच वाला वैल्यू फाइंड करने को कहा जाए, यही मिक्सचर का क्वेश्चन होता है। लेकिन अगर आप किस रेशियो में मिला रहे हैं क्वांटिटीज को, इसके ऊपर सवाल आ गया तो ये alligation का क्वेश्चन होता है। तो ये पहचान भी है कि एक सवाल जो आया है ये मिक्सचर का क्वेश्चन है कि alligation का क्वेश्चन है, वो डिपेंडिंग अपॉन ये रहता है कि अगर इस क्वांटिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है, आपको फाइंड करना है ये वाला एवरेज बीच का वैल्यू, तो कहीं ना कहीं ये आपका मिक्सचर का क्वेश्चन होता है। लेकिन अगर आपको बीच का एवरेज दिया है, कहीं ना कहीं क्वांटिटी या इनमें से कोई एक एवरेज का रिलेटेड क्वेश्चन है, वो आपके alligation का सवाल। चलिए, वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को जरूर लाइक करें, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से जो है हमारा कहीं ना कहीं मोटिवेशन बढ़ता है, तो लाइक करना ना भूलें। चलिए शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद देखिए दिया हुआ है कि यहां पर pure milk cost rupees twenty rupees per KG. After adding water the milkman sells the mixture at eighteen rupees per KG, thereby making a profit of twenty five percent. In what ratio does he mix the two? तो शुद्ध दूध जो है वो कहीं ना कहीं बीस रुपए प्रति लीटर में, बीस रुपए प्रति लीटर का है, ठीक है। पानी मिलाना मिलाने के बाद दूध वाला जो है अट्ठारह रुपए प्रति लीटर की दर से मिश्रण को बेचता है, तो जिसमें कि उसे 25% दूध का जो है लाभ होता है। किस अनुपात में वह दोनों को मिलाता है, तो ये आपको बताना है किस अनुपात में दोनों चीजों को मिलाया गया। देखिए सबसे पहली बात, अगर यहां पर आप समझिए इस सवाल को बहुत सारे तरीके से सॉल्व किया जाता है। सपोज करिए कि मैंने 20 रुपए लगाए किसी दूध को खरीदने के, 20 रुपए लगाए इसको खरीदने के। अगर मुझे 25% कमाना है तो 25% का मतलब होता है 1/4, मतलब चार अनुपात पांच में मेरी कमाई होनी चाहिए। अगर 4 बराबर 25 रुपया है जो कि क्रय मूल्य है, तो 5 बराबर 25 रुपया, सॉरी 4 बराबर 20 है तो 5 बराबर 25 रुपये हो जाएगा। यह हमारा सेलिंग प्राइस हो जाएगा, क्रय मूल्य यह है, सेलिंग प्राइस ये। लेकिन हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि यहां पर जो सेलिंग है मिक्सचर को हम कितने पर बेचेंगे, तो 18 रुपए लीटर पर बेचेंगे, 18 रुपए लीटर पर बेचेंगे। 18 रुपए लीटर पर बेचोगे तो प्रॉफिट होगा कि नुकसान होगा? नुकसान होगा कहीं ना कहीं। तो अगर हमें यहां पर 25 रुपया कमाना है, मतलब आपका इसमें जो मिल्क का हिस्सा होगा वो 18 रुपए का होगा और जो पानी का हिस्सा होगा वो फ्री में जाना चाहिए, यानी जो 7 रुपए आ रहा है आपके पास वो आपको फ्री में मिलना चाहिए। मतलब इस 25 रुपए में केवल 18 रुपए का ही मिल्क होना चाहिए, यानी 18 और 7 रुपए का ही वाटर होना चाहिए। मतलब मिल्क और वाटर को कहीं ना कहीं 18 और 7 में मिलाना चाहिए, तभी जाके एक्स्ट्रा जो हमें कमाई हो रही है 25% का वो पॉसिबल हो सकता है। तो अट्ठारह अनुपात सात यानी कि ये जो है करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसका, ठीक है। तो बहुत सारे लोग को हो सकता है ये समझ में नहीं आया हो, तो मैं बेसिक अप्रोच भी आपको बता देता हूं कि बेसिक से कैसे सॉल्व करना है। तो मान लीजिए कि आपने मिल्क लिया था एम लीटर्स का, तो 20 रुपए में आप ले रहे हैं तो इतना रुपया आपका कॉस्ट प्राइस हो जाएगा, और सेलिंग प्राइस होता है cost price into hundred plus percentage profit. ये सारी चीजें मैं आपको आगे समझाऊंगा, डिवाइडेड बाय 100, ठीक है। अभी बस नोट करके रखिए ये फॉर्मूले को। मतलब कहीं ना कहीं हमारा जो सेलिंग प्राइस आना चाहिए वो आना चाहिए इस क्रय मूल्य में 25% बढ़ाना, मतलब 25% बढ़ाने का मतलब 125/100, ठीक। अब जो हम बेचने जा रहे हैं वो मिल्क प्लस वाटर बेचने जा रहे हैं, और मिल्क प्लस वाटर जब बेच रहे हैं तो यहां पर हमारा जो पैसा आ रहा है वो पैसा आ रहा है प्रति लीटर 18 रुपए, तो मैं यहां पर 18 रुपए से मल्टीप्लाई कर लेता हूं। कई लोगों को बेसिक अप्रोच ही समझ में आता है, जो मैंने अभी यहाँ पर अप्रोच बताया था सिंपल वाला, जिसमें कि, अ, थोड़ा सा लॉजिक था वो शायद समझ में नहीं आया होगा, तो बेसिक से भी फॉर्मूले से सीखना चाहते हैं तो ऐसे सीख लीजिए, ठीक है। तो अगर यहां से हम यहां से इसको काटें तो ये 5 बार कटेगा, यहां पर 4 बार कटेगा, इस 4 से काटो तो कहीं ना कहीं 5 बार, मतलब 25 एम बराबर किसके है, तो 18 एम प्लस अट्ठारह डब्ल्यू। तो इस अट्ठारह एम को दूसरी तरफ लाओगे तो सात एम बराबर कितना हो गया, अट्ठारह डब्ल्यू हो गया। मतलब कहीं ना कहीं इसको रीअरेंज करके ऐसा लिखा जा सकता है कि एम बटा अट्ठारह जो है वो डब्ल्यू बटा सात है। तो इस तरीके से भी आप इसका रेशियो निकाल सकते हैं कि मिल्क कितना वाटर कितना है, तो मिल्क अट्ठारह है और वाटर सात है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां दिया हुआ है 729 millilitres of milk mixture content milk and water in the ratio seven is to two. How much more quantity of water should be added in the mixture so that the new mixture contains milk and water in the ratio seven is to three. तो सात सौ उनतीस मिलीलीटर मिश्रण में सात अनुपात दो में दूध अनुपात पानी है। इसमें सात अनुपात तीन के अनुपात में दूध और पानी के मिश्रण प्राप्त करने के लिए कितना पानी डालना पड़ेगा। तो मिल्क रेशियो वाटर दिया हुआ है कि इस मिक्सचर में हमारे पास जो क्वांटिटी है वो है 729 मिलीलीटर्स का, ठीक है, मिलीलीटर्स का, जिसमें कि जो रेशियो दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, तो सात अनुपात दो दिया हुआ है, सात अनुपात दो ही, ठीक है, यही रेशियो दिया हुआ है। अब देखिए यहां पर हम, हमें बोला जा रहा है कि अब कितना पानी मिलाया जाए कि रेशियो जो है वो सात अनुपात तीन होना चाहिए। तो रेशियो में भी मैंने इस तरीके के प्रश्न करवाए हैं आपको। इस लाइन के नीचे जो है और इस लाइन के ऊपर जो है, आप इस लाइन के ऊपर जो वैल्यू है इसमें कुछ पानी मिला रहे हैं, मतलब यहां से पानी केवल ऐड हो रहा है, वाटर ऐड हो रहा है। जब भी वाटर ऐड होता है तो आपका पहला स्टेप ये होता है कि आप देखिए कि मिल्क क्या इन दोनों में सेम है, यहां पर सात है तो यहां पर भी सात है, मतलब रेशियो बैलेंस्ड है, कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, रेशियो पहले से बैलेंस्ड है। अगर यहाँ पे सात और यहाँ आठ होता तो दोनों को पहले बैलेंस करना होता, क्योंकि मिल्क कहीं भी चेंज नहीं हो रहा। इस लाइन के ऊपर जितना मिल्क है इस लाइन के नीचे भी उतना ही मिल्क, यानी दूध दोनों में सेम है। हम केवल यहाँ पर पानी मिलाने की, पानी डालने की बात कर रहे हैं। तो आप बताइए पानी डाले तो कितना डाले, यहां पर दो था यहां पर तीन था, मतलब हमने एक यूनिट पानी डाला, मतलब हमें एक यूनिट का वैल्यू निकालना है। उस एक यूनिट को फाइंड करने के लिए हमें क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है कि हमारे पास मिश्रण जो था टोटल वो इतना था। अब टोटल मिश्रण कितना है, सात प्लस दो करोगे तो नौ है, मतलब नौ बराबर है सेवन ट्वेंटी नाइन मिलीलीटर्स। तो एक बराबर कितना होगा, seven twenty nine divided by nine, यानी कि एटी वन मिलीलीटर्स। क्लियर, मतलब 81 मिलीलीटर्स, एक यूनिट जो है 81 मिलीलीटर्स का है, तो ए जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गई बातें। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर यहां दिया हुआ है, a 25% gain is made by selling the mixture of two types of flours at rupees 450 per kg if the type 1 is, is costing at 620 rupees per kg and was mixed with 130 kg of the other, how many kilograms of the former was mixed? दो प्रकार के मिश्रण में, आटे के मिश्रण में 450 किलोग्राम, मतलब 450 रुपए प्रति किलोग्राम में बेचकर 25% का लाभ होता है, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि इसके मिश्रण को जब 450 रुपए पर बेच रहे हैं तो 25% का हमें लाभ हो रहा है। टाइप एक के कितने किलोग्राम में टाइप बी का जो है वो 130 किलोग्राम के साथ मिलाया जाना चाहिए। अगर टाइप एक की कीमत जो है वो कितना है तो 620 रुपया है।
किलोग्राम प्रति, मतलब कि देखिए क्या क्या चीजें दी है। पहले वाले का आपको दिया हुआ है टाइप वन का कॉस्ट दिया हुआ है 620 रुपया पर केजी। दूसरे वाले का क्या चाहिए हमें, वॉज मिक्स्ड विथ इतना, तो how many kilograms of the second was mixed. अब आपको दिया है कि इसमें if type one costing this much was mixed with 130 kilogram of the other, तो दूसरे वाले का प्राइस नहीं दिया है हमें, लेकिन बोल रहा है इस मिक्सर में, इस मिक्सर में आप कितने पर बेच रहे थे, तो इसको बेच रहे थे साढ़े चार सौ रुपए पे पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट के लिए। अगर फिर से पच्चीस परसेंट आ रहा है तो एक बटे चार मतलब चार अनुपात पांच होगा, और इस पांच का वैल्यू क्या है, तो पांच का वैल्यू है साढ़े चार सौ रुपया, मतलब इसमें नब्बे गुना हुआ तो इसमें भी नाइन्टी गुना करोगे, मतलब मिक्सर का जो कॉस्ट प्राइस है वो कहीं ना कहीं तीन सौ साठ है, थ्री सिक्सटी रुपीज। मतलब अगर ये थ्री सिक्सटी रुपीज का है पर किलोग्राम, तो जब इसमें alligation लगाओगे तो कहीं ना कहीं यहां पर कुछ वैल्यू आ जाएगा जो कि हो जाएगा टू सिक्सटी रुपीज, ठीक है। और साथ में आपको ये दिया हुआ है कि सेकेंड वाले का जो क्वांटिटी है वो एक सौ तीस किलोग्राम है, जो इसका दुगना हो रहा है। लेकिन हमें यहां पर जो निकालने को कहा गया, क्या निकालने को कहा गया कि अगर इतना था तो प्रति किलोग्राम है, मतलब देखिए हमें क्या निकालना है, यहां पर मिलाया गया था टाइप एक का कितने किलोग्राम दूसरे टाइप बी के इतने किलोग्राम पे मिलाया जाना चाहिए, मतलब हमें इसका क्वांटिटी निकालने को कहा गया, इसका क्वांटिटी। तो आपके पास जो चीजें हैं वो यहाँ पर बहुत सारी लिमिटेड चीजें, ना आपको यहाँ का प्राइस दिया है, ना आपको दिया है कि किस रेशियो में हम यहाँ पे मिला रहे हैं। तो आपके पास यहाँ पर एक्चुअली जो है लिमिटेड डेटा है। लिमिटेड डेटा होने की वजह से आप इसको कैनॉट बी डिटरमाइन में मार्क करेंगे कि हम इसको डिटरमाइन नहीं कर सकते, क्योंकि ना हमें यहाँ का प्राइस दिया है, ना हमें बोल रहा है किस रेशियो में मिलाया जा रहा है, बस यहाँ पर इस प्राइस का डिफरेंस आ गया, यहाँ का वैल्यू नहीं है, मतलब डेटा जितना हमें दिया हुआ है इससे आप इसको डिटरमाइन नहीं कर सकते, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर। एक जू है जिसमें कुछ डियर्स है और डक्स है। If the heads are counted then they are 180 while the legs are 448, then what is the number of deers in the zoo? एक चिड़ियाघर में क्या है तो कुछ हिरण है और कुछ बतखें हैं। यदि सिरों की गिना की गिना की जाए तो यहां पर संख्या जो है वो 180 आएगी, और तथा उनके पैरों की संख्या को गिनता गिनते हैं तो कहीं ना कहीं 448 आते हैं। तो बताना है कि हिरणों की संख्या कितना है, ये ज्ञात करनी है, ठीक। मतलब देखिए हमारे पास जो है टोटल 180 एनिमल है, ऐसा कह सकते हैं क्या टोटल, मतलब कि जो हमारे पास डियर है प्लस डक है वो कितने होंगे, वो कहीं ना कहीं कितने होंगे, 180 होंगे कि नहीं होंगे बताइए। क्योंकि अगर सिर जितने, हर एनिमल का सिर तो एक ही होता है, फर्क इतना है कि जो जितने डियर है उनके एक एक डियर का चार चार पैर होगा, और जितने डक है हर एक डक का कहीं ना कहीं दो दो पैर होगा। तो फर्क ये पड़ जाता है कि कितने डियर और कितने डक जब निकालने की बारी आएगी तो यहां पर कुछ अलग नंबर ऑफ यहां पे दिया हुआ है आपके पैर है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि ये जो 180 के 180, इसमें alligation कैसे लगाना है वो मैं आपको बताऊंगा, फिर एक विदाउट alligation वाला अप्रोच भी बताऊंगा, बहुत सारे तरीके इसको सॉल्व करने के, लेकिन ये सवाल जो है alligation से सॉल्व होता है।
मान लेते हैं कि सारे के सारे जो है वो अगर हिरण है, सारे के सारे डियर है, तो फिर आपके पास जो पैर होने थे 180 मल्टीप्लाइड बाय 4 होने थे, क्योंकि इस डियर के 4 पैर होते हैं, इसके 2 पैर होते हैं। मतलब अगर सारे के सारे डियर होते तो 720 पैर होते, अगर सब डियर बन जाते तो। सारे के सारे 180 जो है वो अगर डक बन जाते तो कहीं ना कहीं 2 गुणे, मतलब 180 गुणे 2 मतलब 360 इनके पैर होते। अब इसमें alligation लगाओगे तो कितना आएगा, कहीं ना कहीं बीच में 448 आ रहा है। इसमें अभी अगर alligation लगाओगे तो यहां पर 720 माइनस का 448 आएगा और दूसरे तरफ आएगा 448 माइनस का 360 आएगा, ठीक। अब इसमें alligation लगाने पर बताइए क्या रेशियो बन रहा है, जिस रेशियो में वैल्यूज रहेगा उसी रेशियो में डियर और डक रहेंगे। तो इन दोनों को माइनस करने पर कहीं ना कहीं 88 वैल्यू आ रहा है, ठीक। और इसमें माइनस करोगे तो कहीं ना कहीं पहले जो है आप देखिए यहां से, तो इस तरफ देखते हैं 720 माइनस 448 करने पर पहले 20 माइनस करोगे तो 700 होगा, फिर 200 माइनस करोगे तब 500 होगा, यानी 220 हो गया। अब 52 और माइनस करना पड़ेगा, मतलब 220 प्लस 52 मतलब 272 का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। अगर मैं इन दोनों वैल्यूज को अगर 8 से काट देते हैं, डायरेक्ट 8 से काटेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे 11 और यहाँ पर 8 कर, से काटने पर 3 बार जा रहा है 24 से, 24 के बाद आप सॉरी 3 बार 24 जा रहा है, फिर आपका आ रहा है 32, 34 आ रहा है। मतलब कि जो डियर और डक है, ठीक है, जो डियर और डक है इनका अनुपात आ चुका है, इनका अनुपात है 11 अनुपात, अ, चौंतीस, 34, ठीक है। अब आपसे निकालना क्या था, आपको निकालना था हिरणों की संख्या। हिरणों की संख्या तो जब 11 दिख रहा है तो एक ही ऑप्शन सही होगा, ये वाला। हालांकि पूरा सॉल्व करना चाहते हैं तो देखिए यहां पर 45 बराबर इतना है, मतलब 4 गुणे हो रहा है, तो ये जो 11 है 11 में भी 4 गुणे करोगे मल्टीप्लाइड बाय 4 तो 44 आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप समझ सकते हैं। अब ये तो हो गया है alligation वाला अप्रोच। alligation से और भी तेज सॉल्व करना है तो विदाउट alligation भी सॉल्व होता है ये सवाल। मैं आपको एक और तरीका इसमें बता के रखता हूं जिसमें कि सिंपल आपको कॉमन सेंस यूज करना है, बहुत ही सिंपल तरीका है जिसमें कोई भी मैथमेटिक्स यहाँ ज्यादा कुछ आपका लगेगा नहीं, बस समझिए। यहाँ पर अगर आपके पास यहाँ पे 448 लेग्स है, कितने हैं 448 लेग्स है, इतने पैरों की संख्या। अगर हमारे पास 180 डक होते, 180 डक होते तो सारे के सारे पैर जो होते वो कितने होते, 360 पैर होते। एक्स्ट्रा कितने पैर हो गए ये आप देखिए, प्लस 88 पैर हो गए, कितने लेग्स एक्स्ट्रा हो गए, मतलब कि सारे के सारे डक्स नहीं है, कुछ यहां पर जो है आपके एक्चुअली जो है वो, अ, हिरण भी है, इसलिए 360 पैर नहीं है, 360 से थोड़ा ज्यादा पैर है, यानी कितने 88 एक्स्ट्रा लेग्स है। अब ये जो 88 एक्स्ट्रा लेग्स है वो सारी बातें बता देता है, कैसे समझिए। देखिए अगर हमने यहां पर कहा कि पहले 180 के 180 जो है वो क्या है, बतख है। एक बतख को इस समूह से मैं बाहर भगा देता हूं, एक बतख को जैसी मैं बाहर भगाऊंगा तो नंबर ऑफ लेग 2 कम हो जाने चाहिए, और उस बतख के जगह पे मैं क्या करूंगा, एक हिरण लेकर आऊंगा, तो यहां पर 4 लेग बढ़ जाने चाहिए। मतलब एक बतख को बाहर भगा के एक हिरण को अंदर लाने पे 2 पैर बढ़ते हैं। कहने का मतलब अगर एक बतख को हम रिप्लेस करते हैं हिरण से तो नंबर ऑफ लेग्स 2 से बढ़ना चाहिए। मैं ये कह रहा हूं कि अगर यहां पर मैंने एक बतख के जगह पे, अब मैंने यहां पे क्या कह दिया कि 179 डक है, ठीक है, और साथ में इसके साथ प्लस एक हिरन है, डियर है। तो ऐसा करने पर हमारे पास जो नंबर ऑफ पेयर्स है वो कितने हो जाएंगे, 362 हो जाएंगे, मतलब एक से बढ़ेगा, दो से बढ़ेगा। मतलब एक डियर को यहां पर रिप्लेस, एक डक को एक डियर से रिप्लेस करने पर लेग दो से बढ़ता है। तो जब लेग 88 से बढ़ा मतलब कहीं ना कहीं इसका आधे नंबर ऑफ डियर होंगे, मतलब 44 डियर्स होंगे, ठीक है, इतना आसान सी बात, क्लियर है, समझ में आ गया। विदाउट alligation भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ये सवाल जो है कहीं ना कहीं alligation से भी बनता है, तो मैंने यहां पर इसको लिया हुआ है। अगला सवाल देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, दिया हुआ है in what ratio must water be mixed with milk to gain 33 1/3% of the selling by selling the mixture at the cost price. दूध और पानी को किस अनुपात में मिलाना चाहिए ताकि मिश्रण में क्रय मूल्य पर बेचने पर 33 1/3% का लाभ हो। अब 33 1/3% को देखते साथ समझ में आता है कि ये जो फ्रैक्शन है इसका वैल्यू जो होता है ये 1/3 होता है, क्योंकि इसको सॉल्व करोगे तो कहीं ना कहीं 99 प्लस 1 मतलब 100/3 होगा प्रतिशत, और प्रतिशत का मतलब होता है 1/100, तो 100 से 100 कट जाएगा, फ्रैक्शन वैल्यू 3, 1/3 आएगा। मतलब देखिए मिल्क और वाटर में, या फिर पहले ऐसा समझ लेते हैं कि कॉस्ट प्राइस सीपी और एसपी का जो अनुपात होगा, अगर 3 सीपी है तो आपका 4 एसपी होना चाहिए, क्योंकि सीपी जो है वो डिनोमिनेटर बन जाता है और प्लस 1 जो आपका प्रॉफिट हो जाता है। मतलब यहां पर 1 रुपए का प्रॉफिट भी कमाना है। सिंपल सी बात है, आप यहां पर थोड़ा सा लॉजिकली सोचिए कि जितना पैसा लग रहा है उससे 1 रुपए एक्स्ट्रा कमाना है, और जितना पैसा लग रहा है उसी पैसे पे आपको बेचना भी है। मतलब आपने अगर 3 मिल्क खरीदा होगा तो इस, इस 4 में भी कहीं ना कहीं मिल्क तो 3 ही होगा, तो एक्स्ट्रा 4 रुपए 1 रुपए कमाने के लिए पानी 1 का मिलाना पड़ेगा, क्योंकि यहां पर जो है 1 आ रहा है प्रॉफिट, वो फ्री का जो आ रहा है उस पर भी अगर आपको पैसा कमाना है, क्योंकि क्रय मूल्य पर बेचा जा रहा है, मतलब 3 क्वांटिटी मिल्क और 1 क्वांटिटी वाटर होगा, तो मिल्क वाटर का रेशियो निकालना था कि वाटर, दूध को पानी के साथ किस अनुपात, तो मिल्क 3 होना चाहिए, पानी 1 होना चाहिए, three is to one correct answer होगा इस सवाल। चलिए अब कुछ और सवाल देखते हैं। जैसे कि मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया, बहुत सारे सवाल होते हैं जिसमें आपका alligation लगता है। ये सवाल एक अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। 9600 rupees is partly a man lent out partly at 12% and 14% simple interest. His total income after 1.5 years is 1800 rupees. Then find the ratio of the sum lent at 12% and 14%. तो देखिए यहां पर इस सवाल को करने के तरीके दो होते हैं। 9600 को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया, एक पार्ट को 12% पे दिया, दूसरे पार्ट को 14% पे दिया। जब हम रेट ऑफ इंटरेस्ट देते हैं तो ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, परसेंटेज जो है वो एक साल का परसेंटेज होता है, 1 ईयर का परसेंटेज, ठीक है। तो जब भी आप यहां पर इन दोनों को ओवरऑल देखें कि परसेंटेज में अगर आप alligation लगाना चाह रहे हैं तो यहां पर जो रेट होना चाहिए वो एक साल में जो ब्याज मिला वो मूलधन का कितना प्रतिशत है ये निकालना होगा। तो सबसे पहली बात यहां दिया है कि आपको टोटल जो प्राइस मिल रहा है वो 1.5 इयर्स में आपको मिल रहा है 1800 रुपया। तो एक साल में कितना मिलेगा, तो एक साल में मिलेगा 1800 डिवाइडेड बाय 1.5।
ये हो गया एक साल का ब्याज। तो रेट अगर overall net rate of interest की मैं बात करूं तो इसका अगर 1.5 है ना, तो 1.5 को मैं ऐसा लिख सकता हूं 15 और यहां पर 100, इस तरीके से। मतलब कि एक साल में कितना मिला होगा, एक बार कटेगा 15 से फिर 2 आ रहा है, मतलब 1200 रुपया मिला होगा एक, एक साल में। एक साल में 1200 मिला, तो 1200 इसका जितना प्रतिशत है ये आपका average, overall average rate of interest होगा। तो 1200 डिवाइडेड बाय 9600, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय 100, ये करना होगा, ठीक है। तो दो जीरोस तो यहां से कट जाएंगे, एक बारह जो है इसको 8 बार काटेगा, आठ बटे सौ बटे आठ मतलब साढ़े बारह परसेंट का टोटल रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। मतलब ओवरऑल हमने यहां पर कुछ भाग को 12% में दिया, कुछ भाग को 14% में दिया, और ओवरऑल हमें जो मिला वो कहीं ना कहीं साढ़े बारह परसेंट के हिसाब से हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट मिला। अब आप alligation लगाइए, तुरंत आपका उत्तर आ जाएगा। अगर मैं 14 और इसको माइनस करूं, इन दोनों को माइनस करके इस तरफ लिखेंगे तो कहीं ना कहीं वैल्यू आएगा 1.5%। इन दोनों को माइनस करके इस तरफ लिखूंगा तो 0.5% आएगा। रेशियो जो आ रहा है कहीं ना कहीं क्या आ रहा है, अगर इस 0.5 और इसको काटेंगे तो तीन अनुपात एक का रेशियो बनेगा। मतलब इस 9600 रुपया को हमने किस रेशियो में बांटा था, तो तीन अनुपात एक में बांटा था। सी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। क्लियर है? तो शुरुआती तौर पे मैंने आपको बताया इस सवाल को सॉल्व करने के दो तरीके हैं। एक तरीका मैंने बता दिया यहाँ पे परसेंटेज वाला, दूसरा तरीका क्या है, आप दूसरा तरीका समझ लीजिए कि आपको क्या करना होगा, इसका 12% निकालना होगा डेढ़ साल के लिए। क्योंकि देखिए अगर ये डेढ़ साल में इतना बोल रहा है तो आपको 12% तो एक साल की बात हो गई, तो डेढ़ साल में कितना मिलेगा वो आपको देखना पड़ेगा। तो डेढ़ साल में आप कहीं ना कहीं यहां से देखेंगे 12% अगर एक साल का है तो डेढ़ साल में और आधा ज्यादा बढ़ मिल जाएगा, मतलब 18%। मतलब 12% और डेढ़ साल में कितना ब्याज मिलेगा उसको यहां लिख लीजिए। 14% और डेढ़ साल में यहाँ 21% मिलेगा उसको आप यहाँ पे लिख लीजिए। और यहाँ अट्ठारह मतलब 1800 जो मिल रहा है वो टोटल यहाँ पर वैल्यू है, उसको बीच में लिख लीजिए। तो वैल्यूज में भी आप यहाँ पर रे-, रेशियो निकाल सकते हैं। तो अगर वैल्यू में लिख रहे हैं कि पैसे कितने आए उसके हिसाब से, तो सारे तरफ वही लिखना होगा, परसेंटेज लिख रहे हैं तो तीनों तरफ परसेंटेज लिखना होगा, दोनों से आपका उत्तर आ जाता है। चलिए, तो शुरुआती तौर पे मैंने आपको बताया था कि कहां कहां पे इंटरेस्ट लगेगा, कहां कहां पे आपके, अ, alligation के सवाल लगते हैं, वो सारे एक एक करके मैं यहाँ कवर करा रहा हूँ। एक और सवाल है यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट के ऊपर, अब आपसे सॉल्व होना चाहिए। यहाँ दिया हुआ है C lent two sum of money both at simple interest, one at 10% per annum and other at 24% per annum to A and B respectively. The total amount lent was rupees 7000 and, uh, the total interest he received from both A and B is 1260. Find the amount lent at 25%. ठीक है, तो यहाँ पर भी सिंपल सी बात है, बस थोड़ा सा इसको समझना होगा।
हिंदी में पढ़ लेते हैं एक बार। दिया हुआ है कि सी ने दो धनराशि दोनों साधारण ब्याज की दर से ए और बी को दिया, क्रमशः 12% की ब्याज की दर से और 24% की ब्याज की दर से उधार दी। कुल उधार दी गई धनराशि जो है वो 7000 रुपया है और साथ में बोलता है कि यहां पर दोनों से उसको जो प्राप्त ब्याज है वो 1260 रुपया है, ठीक, एक साल में, एक वर्ष में। तो यहां पर अच्छी बात यह है कि यहाँ एक वर्ष का ही ब्याज आपको दिया हुआ है, पिछले वाले में डेढ़ वर्ष का था तो उसको पहले एक वर्ष का निकालना पड़ा क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होता है वो एक साल का होता है, ठीक। और 24% प्रति वर्ष पर जो उधार दी गई राशि है वो कितनी है ये बताना है। सो 7000 रुपए था हमारे पास टोटल। इस 7000 रुपए को हमने दो पार्ट में बांटा, पहला वाला जो है वो 10% की ब्याज की दर से, दूसरा वाला जो है वो कहीं ना कहीं 24% ब्याज की दर से, ठीक है, ये हमें दिया हुआ था सवाल। इसके बाद अगला इंफॉर्मेशन ये दिया है कि ओवरऑल जो इसको मिला पैसा वो कहीं ना कहीं कितना है, तो 1260। तो ओवरऑल रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे? ब्याज जो है वो मूलधन का कितना परसेंट है, मतलब 1260 जो है वो 7000 का कितना परसेंटेज है ये निकालना है। तो मैंने क्या किया, 1260 डिवाइडेड बाय 7000 और परसेंटेज निकालना है तो मल्टीप्लाइड बाय 100। अब बताइए कितना आएगा, इन दो जीरोस को तो काट ही देंगे, एक जीरो इसका कट जाएगा, मतलब ये टोटल 18 बार कटेगा, 18 परसेंटेज। मतलब ओवरऑल यहाँ पे कहीं ना कहीं 18 परसेंटेज के नेट रेट ऑफ इंटरेस्ट से यहाँ पर वैल्यू जो है वो मिल रहा है सी को। अब यहां से अब alligation लगाओगे तो इस तरफ क्या लिखोगे, तो 24 माइनस 18, क्योंकि ये बड़ा है ये छोटा है, और यहां पर आप लिखोगे तो 18 माइनस ऑफ 10, क्योंकि यहां पर अब ये बड़ा है ये छोटा है। रेशियो क्या आया, तो यहां पर 8 और यहां पे कितना आया, तो यहां पर आया 6। मतलब कि जो 10 परसेंटेज की ब्याज की दर से जो अमाउंट मिला था और 24% की ब्याज की दर से जो अमाउंट दिया गया था वो कहीं ना कहीं तीन अनुपात चार के अनुपात में दिया गया था। इसको काट सकते हैं ना थ्री रेशियो फोर में, ठीक। अब सवाल क्या है, सवाल आपको बताना है कि twenty percent, twenty four percent प्रति वर्ष की ब्याज की दर से कितना हमने ब्याज दिया था, ठीक है। ओवरऑल कितना है, 7000 रुपया। 7000 रुपए को दो भाग में बांट रहे हो तो यहां वाला पार्ट जो होगा वो कितना आएगा, 4 आएगा, ठीक है। तो 24% वाले हिसाब से जो गया था वो 4 डिवाइडेड बाय 3 प्लस 4 मतलब सब, सात, फोर बाय सेवन है, 7000 का, ठीक। 7 से काटोगे तो ये 1000 बार कटेगा, मतलब कहीं ना कहीं जो वैल्यू है वो 4000 रुपये आ जाएगा, ठीक है, 4000 रुपीज। चलिए, तो यहां से जो है डी सवाल का सही उत्तर है, D is the correct answer for this question. Clear है, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए अगला सवाल देखेंगे अब। चलिए अगला सवाल देखते हैं। दिया हुआ है an army consist of 16,000 consist of an army of 16,000 consist of officers and soldiers. Average height of officers जो है वो 5 फुट 9 इंचेस है और सोल्जर जो है वो 5 फुट 10 इंचेस है। होल आर्मी का जो एवरेज हाइट है वो 5 फुट 9 थ्री बाय फोर इंच है। तो बताना है नंबर ऑफ ऑफिसर्स कितने हैं आर्मी में। तो अगेन यहां पर भी बहुत ही आसानी से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। 16,000 जवान है हमारे पास, जिसमें से कुछ ऑफिसर्स हैं और कुछ सोल्जर्स हैं, ठीक।
इसमें से बोला गया कि ऑफिसर्स जो है इनकी औसत हाइट दिया हुआ है कि ये फाइव फुट नाइन इंचेस का औसत हाइट है इनका। जब सैनिकों की बात हो रही है, सोल्जर्स की बात हो रही है, तो इनका five foot ten inches height है। और ओवरऑल जो पूरे के पूरे सोलह हजार लोग हैं इनका भी एवरेज हाइट हमें दिया हुआ है जो कि कहीं ना कहीं five foot and nine three by four inches है। Nine three by four inches को मैं और सिंप्लीफाई करके ऐसा भी लिख सकता हूं नाइन पॉइंट सेवन फाइव इंच। तो यहां पर इस नाइन थ्री बाय फोर के जगह ज्यादा आसान होगा कि नाइन पॉइंट सेवन फाइव लिखा जाए, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा, जैसे ही मैं यहाँ पर दोनों का रेशियो निकालने जाऊंगा तो इन दोनों में आपको माइनस करना होगा। दस में से nine point seven five minus करोगे तो zero point seven five two five आएगा, नाइन पॉइंट सेवन फाइव में से नाइन माइनस करोगे तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव आएगा। तो अब आप यहाँ पर क्वांटिटी का रेशियो निकाल सकते हैं कि हमारे पास ऑफिसर्स कितने हैं और सोल्जर्स कितने हैं। तो ऑफिसर्स रेशियो सोल्जर्स, ठीक है, इसका अगर मैं बात करूं तो इसको आप क्या कर सकते हैं, पॉइंट टू फाइव को और ट्वेंटी सेवेंटी फाइव को काट सकते हैं, कहीं ना कहीं वन रेशियो थ्री बनेगा। और आपसे सवाल में यही पूछ रहा था कि ऑफिसर्स कितने हैं, तो आप बताइए ऑफिसर्स कितने हो जाएंगे, one divided by one plus three जो कि चार है, मल्टीप्लाइड बाय टोटल सोलह हजार हमारे पास जो है टोटल यहाँ पर आर्मी मेंबर्स है, तो चार से काटोगे तो यहाँ पर चार हजार ऑफिसर्स निकल के आ जाएंगे, ठीक है ना। तो हमें यही निकालना था कि ऑफिसर्स की संख्या कितनी है, अधिकारियों की संख्या कितनी है, तो एक बटा चार होगा क्योंकि एक अनुपात तीन में, तो एक बटे चार और टोटल सोलह हजार थे, इसलिए एक बटे चार गुने सोलह हजार हमने किया ऑफिसर्स की संख्या निकालने के लिए। चलिए अगला सवाल देखते हैं। Average monthly salary of the employees in a factory is eight thousand eight hundred forty. If the average salary of all the officers is rupees fifteen thousand and that of the remaining employees is eight thousand, then what is the percentage of the officers among the employee? किसी कारखाने में कर्मचारियों की औसत मासिक वेतन जो है वो इतनी है और अधिकारियों की पंद्रह हजार है, ओवरऑल जो है वो आठ हजार है। फिर अधिकारियों में कर, मतलब टोटल फिर कुल अधिकारी कर्मचारियों की कितनी प्रतिशत है ये हमें बताना है, ठीक है ना। तो इसमें भी बहुत आसान सी बात है कि यहाँ पर जो है मंथली सैलरी जो है, ठीक, यहाँ पर कुछ एम्प्लॉयज है, इनका मंथली सैलरी जो है वो यहाँ पर ओवरऑल जो है वो आठ हजार आठ सौ चालीस रुपया है। इसमें से जो ऑफिसर्स है, ऑफिसर्स का जो मंथली सैलरी है वो पंद्रह हजार रुपया, और जो रिमेनिंग एम्प्लॉय है, रिमेनिंग जो एम्प्लॉय है वो इनसे कम कमाते हैं, जो कि कितना है वो है आठ हजार रुपया। अगर मैं इसमें alligation लगाऊं तो कहीं ना कहीं यहां से हमारे पास ये क्वांटिटी आ जाएगा कि यहां पर ऑफिसर्स और रिमेनिंग एम्प्लॉय का रेशियो क्या है, ठीक। तो अगर इन दोनों का डिफरेंस लूं तो कहीं ना कहीं आठ सौ चालीस आएगा। अब अगर यहाँ पे आप बताइए कि ये आठ हजार अगर मैं इससे कम करूं या सात हजार कम करूं तो कहीं ना कहीं आठ हजार आएगा। तो पहले छह हजार कम कर लेते हैं, छह हजार के बाद एक सौ साठ और है तो छह हजार एक सौ साठ कहीं ना कहीं इसका वैल्यू आ जाएगा। अब रेशियो निकालने की बारी आई तो दोनों जीरो काट लेते हैं, सात से काटेंगे तो यहाँ पे बारह आ रहा है, इसको यदि मैं सात से काटूंगा तो आठ बार छप्पन, आठ बार छप्पन के बाद फिर और एक बार छप्पन आ रहा है मतलब अठासी। बस यहीं पे रुक जाना है। क्यों रुकना है वो ज्यादा आसान है, इसलिए यहाँ पे रुक जाएंगे कि ऑफिसर्स जो है और रिमेनिंग एम्प्लॉयज जो है, रिमेनिंग एम्प्लॉयज का जो रेशियो है वो उसका रेशियो है बारह अनुपात अट्ठावन, एटी एट, ठीक है, अट्ठासी। आपसे पूछ रहा है ऑफिसर्स का परसेंटेज वैल्यू बताइए कितना है। आप खुद ही बताइए, यहाँ बारह ऑफिसर्स हैं, बारह ऑफिसर्स है, ओवरऑल कितने हैं तो बारह प्लस एटी एट है, बारह प्लस एटी एट दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा, कहीं ना कहीं सौ आएगा, और मल्टीप्लाइड बाय सौ कर लेते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं हमें परसेंटेज निकालना है और सौ में कितना है उसी को ही परसेंटेज कहते हैं। तो एक्चुअली बारह ऑफिसर्स है सौ में, तो टोटल परसेंटेज वैल्यू भी यहाँ पर बारह परसेंटेज ही है। इसको और ज्यादा सिंप्लीफाई कर सकते थे यहाँ पर, और सिंप्लीफाई करने की आवश्यकता इसलिए नहीं है क्योंकि हमें प्रतिशत मान मा-, निकालना था, इसलिए मैं यही रुक गया क्योंकि देखने पर समझ में आ रहा है कि बारह है टोटल यहाँ पर सौ में, तो बारह परसेंटेज ही होगा। ये मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पे दिया, लेकिन जैसे आप देख रहे हैं कि अट-, सौ में बारह है, आप तुरंत यहाँ पे बारह परसेंटेज मार्क कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in what proportion a grocer should mix twelve rupees a KG with seven rupees a KG so that the mixture is worth eight rupees a KG. सबसे आसान क्वेश्चन है इस वीडियो का, ठीक है। बताइए क्या होगा, कोई दुकानदार है, अगर बारह रुपए प्रति किलोग्राम वाली और सात रुपए प्रति किलोग्राम वाली चीनी को मिश्रित करने के बाद मूल्य अगर आठ रुपए प्रति किलोग्राम हो गया तो किस अनुपात में इसने मिलाया होगा। इससे आसान सवाल नहीं बन सकता। यहाँ पे देखिए बारह है और सात है, बीच में आठ है, इसका रेशियो लेंगे तो यहाँ पर वन, यहाँ पे चार आएगा। एक अनुपात चार में आपको इसको मिलाना होगा, तब जाके जो है आपका रेशियो, इस रेशियो में मिलाने पर एक अनुपात चार के रेशियो में मिलाने पर इसका जो वैल्यू है वो आठ रुपए बनेगा। यही पूछ रहा था कि किस अनुपात में से मिलाना है। चलिए अगला सवाल यहां दिया हुआ है कि एक्स बीकर्स है जिसमें 100 M L containing one is to four acid water solution are mixed with Y beakers of, uh, 200 ml containing three is to seven acid and water solution, then what is the ratio of acid and water in the resulting mi-, mixture becomes nineteen is to ninety, nineteen is to ninety-one, and find X is to Y. बहुत अच्छा सवाल है, इसको थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। यहाँ दिया हुआ देखिए, यदि एक अनुपात चार में अम्ल और पानी जो है वो सौ मिलीलीटर वाले एक्स बीकर है ऐसे, ठीक है, और साथ में थ्री अनुपात सत्रह वाले अम्ल पानी वाले घोल जो है दो सौ मिलीलीटर के ऐसे वाई बीकर्स हैं। इन दोनों को जब मिलाया जाता है तो परिणामी मिश्रण में अम्ल और पानी जो है वो कहीं ना कहीं आपके पास इस तरीके से बन जाता है नाइनटीन is to ninety one. अब यहाँ पे दिया है कि एक्स अनुपात वाई क्या है, तो देखिए सबसे पहली बात हमारे पास एक्स बीकर्स है, एक्स बीकर्स है जिसमें हंड्रेड एम एल है, मतलब टोटल हमारे पास हंड्रेड एक्स एम एल ये टोटल क्वांटिटी है पहले वाले का, जिसमें एसिड और वाटर जो है, एसिड और वाटर का जो रेशियो है वो कितना है। यहां पर एसिड वाटर का रेशियो आप कहेंगे सर यहां पर पहले वाले में जो रेशियो है वो कहीं ना कहीं वन इज टू फोर का है, वन इज टू फोर का। सेकेंड वाले की अगर मैं बात करूं तो सेकेंड वाले में हमारे पास वाई बीकर्स है जिसमें हर एक का टू हंड्रेड एम एल है, तो टू हंड्रेड वाई एम एल इतने हमारे पास टोटल क्वांटिटी है, जिसमें भी अगर हम एसिड और वाटर की बात करें तो कहीं ना कहीं एसिड और वाटर यहाँ पे तीन अनुपात सत्रह में है।
जब आप दोनों को मिला देंगे, पहले और दूसरे वाले को जब हम मिला देंगे, मतलब हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों को जब मिला देते हैं, यानी ये पहला वाला है इसको मिला देते हैं दूसरे वाले से, तो तीसरा जो बनेगा घोल जो बन के आएगा उसमें अब 100 एक्स एम एल रहेगा प्लस 200 एक्स वाई एम एल रहेगा, इतना हमारे पास टोटल क्वांटिटी बन जाएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे 100 एक्स एम एल है और यहाँ पे 200 वाई एम एल है, इन दोनों को मिलाओगे तो 100 x plus 200 Y M L होगा। और इसमें एसिड और वाटर का जो अनुपात है, एसिड और वाटर का जो अनुपात है कहीं ना कहीं उन्नीस अनुपात नाइनटी वन है। आपको निकालना है एक्स अनुपात वाई क्या है। तो देखिए इस सवाल को करने के लिए, जैसे कि मैंने आपको बताया है पहले भी, आपको कोई एक क्वांटिटी लेना है और इक्वेट करना है, कर देना है शुरुआती तौर पे और बाद वाले तौर। जैसे कि मैं मान लेता हूं कि मैं मान लेता हूं कि एक्स यानी कि, अ, इनिशियली जो एसिड का क्वांटिटी था और फाइनली जो एसिड का क्वांटिटी रहा वो दोनों सेम रहेगा, क्योंकि यहां पर आप क्या कर रहे हैं, दोनों को मिला के फाइनल कर रहे हैं। तो जितना एसिड पहले वाले में उतना एसिड बाद वाले में होगा। तो बताइए पहले वाले में एसिड कितना है, इस वाले का एसिड देखोगे तो हंड्रेड एक्स का एक बटे पांच है, ठीक है, हंड्रेड एक्स का एक बटे पांच है, मतलब कहीं ना कहीं ट्वेंटी एक्स निकलेगा यहां से, मतलब यहां से आपका ट्वेंटी एक्स जो है इतना आपके पास एसिड है। इसमें एसिड कितना है तो बताइए, ये आपका हो जाएगा टू हंड्रेड वाई का तीन बटे बीस है, तो बीस से काटूंगा तो दस आएगा, मतलब थर्टी वाई हो जाएगा। तो यहां से इतना आपके पास एसिड आ गया। पहले का एसिड और दूसरे का एसिड को जैसे ही हम जोड़ देंगे तो तीसरे वाले का टोटल एसिड कितना ये निकल के आएगा। और तीसरे वाले के एसिड की बात करें तो टोटल क्वांटिटी है hundred x plus two hundred Y. और इसमें यदि मैं बात करूं कि कितना एसिड है तो इसमें नाइनटीन बटे नाइनटीन बटे नाइनटीन प्लस नाइनटी वन यानी एक सौ दस है, इतना हमारे पास एसिड है इसमें। तो देखिए इसको सॉल्व करने की बारी आएगी, तो देखिए सौ सौ x plus two hundred Y है, ठीक है, और यहां से आपका जो है उन्नीस डिवाइडेड बाय एक सौ दस है, ठीक है। इसको सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं। अब देखिए यहां से मैं इस जीरो जीरो को काट लेता हूं, जीरो और ये जीरो जीरो कट जाएगा, यहां से एक जीरो एक जीरो, ये दोनों जीरो को काट देगा। ग्यारह उठा के दूसरे तरफ लाएंगे तो कहीं ना कहीं ये बनेगा बाईस का एक्स प्लस तैंतीस का वाई बराबर हो जाएगा इस वाले के, मतलब कि यहां से आपका उन्नीस x plus thirty eight Y होगा। इससे आपका जो है तुरंत एक्स वाई का रेशियो निकल के आ जाएगा। मतलब शुरुआती तौर पे जो आपका एक्स एसिड था और बाद वाले तौर पे जो आपका एसिड है ये दोनों इक्वल होने चाहिए। तो मैंने वहीं पे इन दोनों को इक्वल किया और जैसे ही इक्वल करेंगे तो कहीं ना कहीं बाईस में से उन्नीस माइनस करोगे तो तीन एक्स आएगा, इस थर्टी एट में से थर्टी थ्री माइनस करोगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं पांच वाई आएगा। तो एक्स अनुपात वाई कितना हो गया, एक्स बाय वाई जो है कहीं ना कहीं पांच बटे तीन आ रहा है।
मतलब जो है एक्स अनुपात वाई है वो कहीं ना कहीं फाइव इज टू थ्री होगा। ए इस सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। तो ये एक अच्छा सवाल है, ठीक है। ये मैंने थोड़ा सा एक डिफिकल्ट सवाल भी यहाँ पर आपको करवाया है ताकि आप इस तरीके के सवाल के लिए भी रेडी रहें। किसी किसी शिफ्ट में जब एग्जामिनर बहुत ज्यादा डिफिकल्ट सवाल बनाता है तो इस लेवल का सवाल बनाएगा, इससे ज्यादा ऊपर जाने की आपका जरूरी नहीं कि इससे ऊपर कहीं पे आपका एग्जामिनर जाए। तो ये जो सवाल है एक्चुअली ये आपका मिक्सर का सवाल है। ये किसका सवाल है? तो ये मिक्सर का सवाल है, ये alligation का सवाल नहीं है। तो आने वाले वीडियो में, अगले वीडियो में मैं मिक्सर कवर करूंगा, लेकिन मिक्सर को जो है आपको इसी तरीके से सॉल्व करना है कि एसिड का क्वांटिटी यहाँ कितना था प्लस एसिड का क्वांटिटी यहाँ कितना था बराबर यहाँ के एसिड। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि यहाँ पे वाटर का क्वांटिटी निकालें, यहां से वाटर का क्वांटिटी निकालें, दोनों को जोड़ें, तो फाइनली जो वाटर का क्वांटिटी वो इसके बराबर होगा। इससे भी आपका एक्स अनुपात वाई निकल सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिक्विड जो है पी जो है वो ten by seven times heavy है एज वाटर, और वाटर जो है वो seven by five times heavy है किससे? तो अनदर लिक्विड क्यू से। Find the amount of P that must be added to 7 liter of, uh, Q so that the mixture may weigh as much as and equal to volume of water. मतलब देखिए पी पानी जो है वो, अ, वाटर का दस बटे सात गुना भारी है और पानी जो है वो सात बटा पाँच, अ, सात बटे पांच गुना है अधिक होता है जितने की एक और क्वांटिटी क्यू तरल है, ठीक है। अब देखिए तरल पी जो है यानी कि लिक्विड पी जो है, ये आपको बताया गया है कि मात्रा में पता लगाएं जिसमें कि 7 लीटर क्यू को में जोड़ा जाना चाहिए यानी कि मिलाया जाना चाहिए ताकि मिश्रण का व-, वजन जो है वो जितना है वो पानी के जैसा होना चाहिए, यानी कि पानी के जितना वजन हो जाए तो 7 लीटर क्यू को पी को कितना क्यू में जोड़, मतलब कि क्यू के 7 लीटर में, सॉरी, जिसे क्यू के 7 लीटर में कितना पी क्वांटिटी हमें मिलाना चाहिए ताकि जो ओवरऑल मिश्रण होगा वो उतने क्वांटिटी का अगर हम पानी भी लें तो पानी भी उतना ही वेट का होना चाहिए। तो देखिए इस सवाल में क्या करना है हमें, तो पानी यहां पर पी लिख लेते हैं, यहां क्यू लिख लेते हैं। पी जो है पानी का दस बटे सात गुना है और पानी पानी का एक गुना होता है, और ये जो क्यू है, ये क्यू जो है पानी इसका सात बटे पांच गुना था, तो अगर क्यू पानी का कितना गुना निकालना होगा तो ये हो जाएगा पांच बटे सात गुना। गौर से सुनिएगा, मैं बोलना चाह रहा हूं, हम यहां पर ये देख रहे हैं कि वेट जो है, जितनी क्वांटिटी पानी हम लिए उतनी ही क्वांटिटी अगर आप पी लोगे तो पी का वेट आ जाएगा टेन बाय सेवन। जितनी क्वांटिटी हम क्यू लिए उतने क्वांटिटी अगर हम पानी लेते तो पानी का वेट आ जाता सात बटे पांच। मतलब इसका अगर उल्टा पूछा जाए कि अगर जितना क्वांटिटी पानी ले रहे हैं, अगर एक क्वांटिटी पानी ले रहे हैं तो क्यू कितना आएगा, तो वो पांच बटे सात आएगा, क्योंकि पानी क्यू का सात बटे पांच गुना था, तो क्यू पानी का पांच बटे सात गुना होगा। अब इसमें alligation लगा लेते हैं। जैसे ही हम alligation लगाएंगे तो सिंपल सी बात, इन दोनों को माइनस करके यहां लिखोगे, इन दोनों को माइनस करके यहां, इन दोनों का डिफरेंस आएगा टू बाय सेवन और इन दोनों का डिफरेंस जो है वो कहीं ना कहीं आ जाएगा थ्री बाय सेवन, ठीक। मतलब पानी पी और क्यू को जिस रेशियो में मिलाना है, पी अनुपात क्यू जिस रेशियो में मिलेगा वो हो जाएगा टू इज टू थ्री।
तीन का वैल्यू कितना दिया हुआ है, सात लीटर। आपसे यही पूछ रहा है ना, आपको बताना है find the amount of P that must be added to seven litres of Q so that the mixture may weigh as much as an equal to volume of water. तो वॉल्यूम ऑफ वाटर यहाँ बीच में हमने दिखा हुआ है कि मिलाने के बाद वेट जो होना चाहिए वो पानी के बराबर होना चाहिए, इसलिए ओवरऑल हमने यहाँ पे पानी का वेट किया हुआ है। अब बोल रहा है कि दूसरे वाले का तीन लीटर लिए तो पहले वाले का कितना, तो अगर तीन बराबर सात लीटर है तो दो बराबर कितना यही निकालना है, तो सात बटे तीन मल्टीप्लाइड बाय दो यानी कितना हो जाएगा, तो चौदह बटे तीन लीटर हो जाएगा, ठीक। तो यहां से ए जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है Sudha bought 80 articles at the same price, she sold some at 8% profit and the remaining at 12% loss, resulting an overall profit of 6%. Then find the number of items sold at 8% profit. सुधा ने एक निश्चित कीमत पर 80 वस्तुएं खरीदे थे, उसमें से 8% को लाभ पर बेचा, कुछ कुछ को और शेष को 12% के हानि पर बेचा। परिणाम स्वरूप क्या हुआ, तो 6% का समग्र लाभ हुआ। तब बताना है कि 8% लाभ पर बेचे गए वस्तुओं का क्या संख्या थी। तो 80 संख्याएं हैं टोटल, इसमें से कुछ को क्या कर रहे हैं तो हम यहाँ पर 8% के प्रॉफिट पर बेच रहे हैं, कुछ को हम 12% के लॉस पर बेच रहे हैं। ओवरऑल क्या हो रहा है तो 6% का प्रॉफिट हो रहा है। तो अब देखिए हमेशा जो वैल्यू होती है बीच की वो एक से बड़ी एक से छोटी होती है। तो आप देख रहे हैं कि ये बारह से माइनस बारह से बड़ी है लेकिन 8 से छोटी है, तो दूसरे तरफ लिखना होगा 8 माइनस ऑफ 6 का इतना वैल्यू रहेगा, इस तरफ आएगा 6 माइनस ऑफ माइनस बारह। माइनस ऑफ माइनस बारह करने का मतलब यहाँ पे 6 प्लस बारह हो जाएगा यानी 18 और यहाँ पे 2 आएगा। मतलब कि इन दोनों में हमने जो मिलाया होगा इन दोनों को, मतलब कि क्वांटिटीज जो होंगे 80 वाला जो क्वांटिटीज है इसमें से कुछ जो है यहाँ पर 80 क्वांटिटी यानी कि ये जो रेशियो होगा इसका मतलब 8% वाले का रेशियो विथ माइनस ट्वेल्व परसेंट वाले का जो रेशियो वो इस रेशियो में रहेगा, मतलब कि नाइन इज टू वन के रेशियो में। आपको बताना था कि 8% प्रॉफिट वाले में हमने कितने आर्टिकल्स बेचे, तो देखकर समझ में आ रहा है यहाँ पर 9 आर्टिकल था, तो 9 out of total 10 multiplied by total value जो है वो 80 है, तो यहां से जो क्वांटिटीज रहेंगे वो कहीं ना कहीं 72 होगा। यानी 8% प्रॉफिट में हमने 72 आर्टिकल्स को बेचा होगा और केवल 12% के लॉस में बाकी बचे हुए शेष आर्टिकल्स को बेचा होगा। आपको ये निकालना था 8% वाले में कितना बेचा, तो 72 बेचा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है in test consisting of 140 questions Anuradha correctly answered 70% of the first 80 questions. What percentage of the remaining question does the candidate need to correctly answer to score 60% in the test? तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है प्रश्न जो है यहाँ पर 140 प्रश्न में अनुराधा ने पहले के 80 प्रश्न में 70% सही उत्तर दिया था। परीक्षण में 60% स्कोर करने के लिए उसे कितने प्रतिशत शेष प्रश्न के सही करने होंगे ताकि आवश्यक ताकि वो उत्तर देने की आवश्यकता है, मतलब कि शेष प्रश्न में कितने जो क्वेश्चंस है वो सही होना चाहिए, इसकी आवश्यकता है, हमें यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। तो देखिए अब ये भी सवाल जो है कहीं ना कहीं alligation है, क्योंकि अलग-अलग क्वांटिटी पे अलग-अलग परसेंटेज लगता है, तो यहाँ पर भी alligation लगता है। ये मैंने आपको बता दिया weighted average के जरिए, और जहाँ weighted average लगता है वहाँ पे आपका alligation भी लगेगा। तो 140 क्वेश्चन में आपको बाइफर्केशन किया गया 80 क्वेश्चंस में और 60 क्वेश्चंस में, मतलब कहीं ना कहीं जो क्वांटिटी है, क्योंकि देखिए पहले 80 क्वेश्चंस का अलग एवरेज है और अगर 80 क्वेश्चन का अलग एवरेज है और टोटल आपके पास 140 क्वेश्चन है, मतलब अगर 80 क्वेश्चन हटा दोगे तो बचेगा कितना, 60 क्वेश्चन, क्योंकि ओवरऑल हमारे पास 140 क्वेश्चन था। मतलब कि क्वांटिटी का जो रेशियो है, क्वांटिटी का रेशियो हमारे पास है और मैंने आपको बता के रखा है क्वांटिटी का रेशियो लेने से एवरेज में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इस 40 क्वेश्चन, सॉरी, 80 और 60 क्वेश्चन का एवरेज हम 20 से काट के चार अनुपात तीन लिख सकते हैं, ठीक है। अब पहले के जो च-, अ, 80 क्वेश्चन है इसमें 70% मार्क्स स्कोर किया है अनुराधा ने और ओवरऑल जो है 60% स्कोर किया है। तो अनुपात जो है वो एक्चुअली फोर रेशियो थ्री में है, मतलब ये जो 10 यहां से जो डिफरेंस आएगा वो 10 का आएगा। अब देखिए यहां से 3 बराबर अगर 10 है तो ये 4 बराबर कितना हो जाएगा, तो दस बाय तीन मल्टीप्लाइड बाय 4, यानी कि यहां पर जो वैल्यू आएगा वो कहीं ना कहीं हो जाएगा forty by three, forty by three. अब आप इस बात को समझने की कोशिश करें कि आपसे ये पूछा जा रहा था कि रिमेनिंग में कितने परसेंटेज सही होना चाहिए, यानी रिमेनिंग का एवरेज आपको निकालने को कहा गया है। अब यहां से जब रिमेनिंग का एवरेज निकालने को कहा जा रहा है तो आप खुद ही बताइए कि अगर ये वैल्यू इससे बड़ा है, 70% 60 से बड़ा है, तो यहां वाला वैल्यू कहीं ना कहीं इससे छोटा होगा, और इसका जो डिफरेंस है वो यानी इधर वाले वैल्यू का और इधर वाले का डिफरेंस कहीं ना कहीं इतना है, तो ये जो वैल्यू है कहीं ना कहीं 60 माइनस चालीस बाय तीन होगा, जो कि हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस चालीस बाय तीन, जिसको मैं लिख सकता हूं एक सौ चालीस बाय तीन, टोटल हो जाएगा एक सौ चालीस डिवाइडेड बाय तीन प्रतिशत, मतलब कहीं ना कहीं forty six two by three percentage जो है ये सही जवाब होगा कि रिमेनिंग का forty six two by three percentage सही होना चाहिए, यानी C option is the correct answer for this question. Clear, बात समझ में आ गई इस सवाल में हमें कैसे सॉल्व करना था। चलिए अब यहां से दिया हुआ है average marks obtained by 120 candidates in a certain exam is one is 35। If, if any if average marks pa-, of the past candidates is 39 and failed candidates is, uh, 15, then what is the number of candidates who passed in the examination? तो 120 परीक्षार्थी हैं जिसमें से कुछ लोग पास होते हैं और कुछ लोग फेल होते हैं। जो लोग पास हो रहे हैं उन्होंने 35 औसत लाया मार्क्स, अच्छा ठीक है, 39 अंक प्राप्त किए, 39 अंक पा-, प्राप्त किए, और जो लोग फेल हो रहे हैं उन्होंने कहीं ना कहीं यहां पर, अ, 15 अंक प-, प्राप्त किए। और सवाल में ये दिया हुआ है कि टोटल जो औसत अंक है, औसत अंक जो है वो कहीं ना कहीं 35 का है, यानी कि ओवरऑल यहाँ पे 35 अंक है एवरेज मार्क्स जो इन्होंने लाया है। तो आपसे ये पूछा जा रहा था कि पास होने वाले कैंडिडेट्स की संख्या क्या है, तो what is the candidates of, मतलब कि ऐसे कितने परीक्षार्थी हैं जो परीक्षा में उत्तीर्ण हुए, यानी पास होने वाले कैंडिडेट्स का आपको वैल्यू निकालने को आ गया। तो यहाँ पर बस रेशियो निकाल लीजिए, तो इन दोनों का डिफरेंस यहाँ पर आ जाएगा 20, यानी कि 35 और 15 का डिफरेंस 20, और 39 और 35 का जो डिफरेंस है वो कहीं ना कहीं 4 आ रहा है। तो अगर रेशियो लेते तो कहीं ना कहीं फाइव इज टू वन का रेशियो है। तो जो पास हुए, पास होने वाले बच्चों का हमको बताया गया कि संख्या क्या है, तो पास स्टूडेंट्स की अगर वैल्यू की बात करें तो यहाँ पे 5 है आउट ऑफ 6। मल्टीप्लाई क्या करना होगा, तो टोटल 120 में से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी कि यहाँ पर 100 आएगा, सॉरी 20 आएगा 6 से काटने पर, और मल्टीप्लाई करने पर यहाँ पे कहीं ना कहीं 100 कैंडिडेट्स होंगे जो कि पास हुए होंगे। तो बी जो है सवाल का सही उत्तर है। अगर आपको पांच इस टू वन में बांटना है, ओवरऑल 6 बराबर इतना हो गया, मतलब 20 मल्टीप्लाई तो 5 बराबर 100 हो जाएगा। पास कैंडिडेट्स जो है कहीं ना कहीं 100 है, ठीक है। चलिए एक आखिरी सवाल देखेंगे इस वीडियो में, जिसमें कि मैंने 3 एलिगेशंस वाले सवाल को, यानी कि तीन तीन वैल्यूज में alligation लगाना है, इस तरीके के सवाल को हम यहाँ पर एक बार लेंगे, इसी के साथ आपका वीडियो जो है कंप्लीट होगा। देखिए अलजेब्रा की किसी क्लास में एक्स वाई जेड में, यानी कि यहाँ दिया हुआ average score of the class X जो था, in 3 class X Y Z and algebra test was conducted. तो एक अलजेब्रा का टेस्ट हमने यहाँ पे कंडक्ट किया बीजगणित का 3 कक्षाओं में। कक्षा एक्स का जो एवरेज आया, कक्षा एक्स का जो एवरेज स्कोर आया वो आया 83 का, कक्षा वाई का जो एवरेज स्कोर आया वो कहीं ना कहीं 76 का आया, और कक्षा जेड का जो एवरेज स्कोर आया वो कहीं ना कहीं आया 85 का। अब इसमें बोला गया कि एक्स और वाई का कंबाइंड एवरेज यदि हम निकालते हैं, एक्स और वाई का कंबाइंड एवरेज 79 का है, वाई जेड का कंबाइंड एवरेज कहीं ना कहीं 81 का है। आपको बताना है एक्स वाई जेड का कंबाइंड एवरेज क्या है। देखिए जब भी आपको यहां पर इस तरीके के एक्स का एवरेज दे दिया, वाई का एवरेज दे दिया और जेड का एवरेज दे दिया, और आपको एक्स वाई जेड के तीनों का एवरेज एक साथ निकालना है, तो आपके पास क्वांटिटी होना चाहिए, तभी तो आप weighted average या deviation लगा पाएंगे। तो जहां पर मैंने इस वीडियो को शुरुआत की थी, मैंने वहां पे आपको शुरुआती तौर पे बताया था कि अलग-अलग क्वांटिटीज का अलग-अलग एवरेज दिया, तो आपको ये पता होना चाहिए कि एक्स में कितने बच्चे पढ़ रहे हैं, वाई में कितने बच्चे पढ़ रहे हैं, जेड में कितने बच्चे पढ़ रहे हैं। अगर ये इंफॉर्मेशन नहीं दिया है तो कहीं ना कहीं हम यहाँ पर एवरेज नहीं निकाल पाएंगे। क्वांटिटीज का वैल्यू निकालने के लिए ये बता दिया आपको कि एक्स और वाई में टोटल एवरेज इतने का है, तो मैं अगर एक्स और वाई के क्वांटिटीज का रेशियो निकालने की बात करूं तो वो ऐसे निकल जाएगी कि एक्स और वाई का रेशियो यहां पर इस तरीके से आएगा, 83 एवरेज था एक्स का, 76 एवरेज था वाई का, और ओवरऑल यहां पर एक्स वाई का एवरेज 79 हुआ। तो यहां पर जो एक्स रेशियो वाई है वो कहीं ना कहीं इधर पे आ जाएगा 3 और यहां पे आ जाएगा 4। तो एक्स अनुपात वाई जो है, एक्स रेशियो वाई जो है वो कहीं ना कहीं आ जाएगा थ्री इज टू फोर का। क्लियर, एक्स रेशियो वाई आ गया। अब इसी प्रकार वाई और जेड का रेशियो दिया हुआ था कि वाई और जेड का टोटल एवरेज 81 है, तो कहीं ना कहीं वाई और जेड का रेशियो भी निकल जाएगा इसी प्रकार। तो मैं यहां से वाई और जेड का रेशियो भी निकाल लेता हूं। वाई इज टू जेड कैसे निकलेगा, इसके लिए आपके पास एवरेज दिया हुआ है वाई जेड का सेपरेट, वाई का 76 Z का 85, तो 76 85, साथ में वाई जेड का कंबाइंड एवरेज जो वो 81 है। इससे आप जब alligation लगाएंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे 4 आ रहा है और यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं आपका 5 आ रहा है, फोर इज टू फाइव। तो वाई रेशियो जेड भी हमको दिया हुआ था, वाई रेशियो जेड कितना है तो फोर इज टू फाइव है। अब आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं, इस तरीके के सवाल हम कई बार देखें, जब दो अलग-अलग रेशियोज दिए हैं तो कंबाइंड रेशियोज कैसे निकालना है ये हमने कई बार देखा है। तो x is to Y is to Z three is to four is to और यहाँ पे फोर इज टू फाइव दिया हुआ है। तो दोनों रेशियोज एक ही बात कह रहे हैं कि वाई में 4 बच्चे पढ़ रहे हैं, यहाँ पे भी वाई में 4 बच्चे पढ़ रहे हैं, यानी कि एक्स वाई जेड का रेशियो हमारे पास आ गया कि एक्स का रेशियो 3, वाई का रेशियो 4 और जेड का रेशियो 5 है। अब हम यहाँ से एवरेज निकाल सकते हैं, weighted average भी आप लगा सकते हो, चाहे आप deviation लगाएं, ताकि क्योंकि हमारे पास यहाँ पर यह भी पता चल गया कि एक्स वाई जेड की क्वांटिटीज क्या है और हमें यह भी पता चल गया कि एक्स वाई जेड का अलग-अलग एवरेज क्या है। तो ओवरऑल एवरेज निकालने की बारी आएगी तो बहुत सारे तरीके हैं, आसान तरीका सबसे है आप deviation लगाइए, deviation से बहुत जल्दी सॉल्व होता है। तो मैं मान लेता हूं कि एवरेज जो है उसको 83 मान के चलते हैं, 83 एवरेज मान के चलते हैं कि 83 एवरेज है। तो यहां पर कुछ बच्चे जो हैं वो यहां पर माइनस सात लेकर आ रहे हैं मार्क्स एवरेज से, जो कि है 4 में, तो यहां माइनस अट्ठाईस का एवरेज हो जाएगा, 28 कम हो जाएगा एवरेज सम। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो 2 मार्क्स ज्यादा ला रहे हैं एवरेज से, ऐ-, ऐसे 5 बच्चे हैं, यानी कि इसमें मुझे पांच इंटू दो यानी कि 10 एक्स्ट्रा लाना होगा। और ओवरऑल जो बच्चे हैं वो कहीं ना कहीं 12 है, क्योंकि यहाँ पर 3 बच्चे, यहाँ 4 बच्चे, यहाँ 5 बच्चे। 83 का 83 के साथ deviation नहीं है, 0 है, ठीक है। तो अब बताइए यहां से वैल्यू कितना आएगा। ऊपर वाले वैल्यू को अगर मैं सॉल्व करूं, माइनस का 28 और प्लस का 10, मतलब माइनस का 18 हो जाएगा, और इसको काटने पर कहीं ना कहीं 1.5 आ रहा है, माइनस ऑफ 1.5, मतलब हमने यहाँ जो एजम्पशन लिया है वो थोड़ा ज्यादा है। एक्चुअल जो एवरेज है वो 83 माइनस ऑफ 1.5 जो कि है 81.5। क्लियर। तो ये बी जो है सवाल का सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए अब हम यहां से इस वीडियो को रोकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको हमने यहां जो सवाल कराया है मिक्सचर alligation में, जो खास तौर से इस वीडियो में मैंने alligation कवर किया, अगले वीडियो में जो इसका सेकंड पार्ट आएगा उसमें मैं मिक्सचर्स के प्योर क्वेश्चंस लूंगा, रिप्लेसमेंट के क्वेश्चंस भी होंगे। तो इसी के साथ जो है आपका एवरेज मिक्सचर alligation पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और बेल आइकन दबाएं, क्योंकि यहाँ बेस्ट क्वालिटी कंटेंट आपको मिल रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट। चलिए आने वाले वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे मिक्सचर alligation के पार्ट 2 वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।